Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं आपकी हिंदी एजुकेटर रूपाली वर्मा आज लेकर आई हूँ class 11th Hindi इलेक्टिव की बुक है Antra भाग एक। इसके गद्य खंड का अंतिम अध्याय है Bharatvarsh Ki Unnati Kaise Ho Sakti Hai. ये एक भाषण है जिसे भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने हमारे सामने प्रस्तुत किया है। आज इसके हम most important questions कर रहे हैं। तो ये जान लीजिए कि क्लास 11th में हमारे दो कोर्स चलते हैं, कोर और इलेक्टिव। हर चैप्टर में आपको ये चीज़ क्लियर करती हूँ ताकि आपको किसी तरह की कोई परेशानी नहीं रहे, क्योंकि आप लोगों को बहुत सारा कंफ्यूजन हो जाता है कि भाई ये चैप्टर तो हमारे सिलेबस में है ही नहीं। तो इसमें सिलेबस में ना होने का सबसे बड़ा कारण यही होता है कि हो सकता है आपके कोर्स का ये नहीं हो, यानी कि जैसे कि आज हम पढ़ा रहे हैं इलेक्टिव और एक कोर्स होता है कोर, तो दोनों में ही बुक्स अलग-अलग चलती हैं। आज जैसे कि हमने इलेक्टिव पढ़ाया तो इसमें तीन बुक्स चलती हैं, Antra भाग एक, अंतराल भाग एक और एक हमारी तीसरी बुक है अभिव्यक्ति और माध्यम। ये बुक ऐसी है जो क्लास 11th और 12th में कंबाइंड रूप से चलती है। इसमें कुछ चैप्टर 11th के हैं और कुछ 12th के हैं। तो जो 11th के भी चैप्टर हैं वो भी कुछ चैप्टर कोर के हैं, कुछ इलेक्टिव के हैं और कुछ दोनों ही सिलेबस में पढ़ाए जाते हैं। तो ये बुक हम जब आपको पढ़ाएंगे तो हर एक चीज़ आपके लिए क्लियर करेंगे। ऐसे भी पहले जब हम इसको पढ़ा चुके हैं तो वो सारी चीज़ें आपको क्लियर करते हुए गए हैं। तो आपको जैसे आज हम पढ़ा रहे हैं Antra भाग एक, ये हमारी हिंदी की मेन पुस्तक है। इसके अलावा जो हमारी पूरक पुस्तिका है वो है अंतराल भाग एक। तो ये हमारी Antra बुक जो है ये दो खंडों में विभक्त है, गद्य खंड और काव्य खंड। तो सबसे पहले गद्य खंड है, तो गद्य खंड के अभी तक हम मैक्सिमम चैप्टर्स कंप्लीट कर चुके हैं। आज हमारा ये लास्ट चैप्टर है गद्य खंड का, वो है Bharatvarsh Ki Unnati Kaise Ho Sakti Hai. भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा लिखित ये एक नाटक, क्या कहते हैं, भाषण है जो हमारे सामने प्रस्तुत किया है कि भारत की उन्नति को लेकर उन्होंने बहुत सारी चीज़ों के बारे में हमें बताया है। ये सभी कुछ हमने इस पार्ट में पढ़ा, यानी कि इसका detail explanation, NCERT solution, complete chapter revision, multiple choice question हम कर चुके हैं। आज हम most important questions कर रहे हैं, यानी कि ये जो क्वेश्चंस हम कर रहे हैं ये 100% आपके सब्जेक्टिव यानी कि वर्णनात्मक प्रश्न हैं। तो इसमें सारे ही प्रश्न आपको वर्णनात्मक तौर पर यानी कि डिटेल में आंसर देना है। अब ये ध्यान रखिएगा कि जब आप ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे क्वेश्चन पेपर में तो ये कितनी वर्ड लिमिट में पूछे जा रहे हैं, लेकिन जब भी आप इसको रेडी करो कोशिश करो कि दीर्घोत्तरीय प्रश्नों की तरह ही रेडी करो, यानी कि इनकी वर्ड लिमिट आपको 60 के आसपास रखनी है, चाहे लघु हो चाहे दीर्घ हो। आप अगर इससे लमसम तैयार करोगे तो अगर लघु आता है तो उसको शॉर्ट कर लो, और 60 में तैयार किया तो आप इसको थोड़ा बढ़ा भी सकते हो। हम्म? पहला प्रश्न है, लेखक ने अपने भाषण में समय के सदुपयोग को किस प्रकार स्पष्ट किया है? हमारे लेखक का मतलब तो आप जान गए ना, हमारे लेखक हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र जी। तो उन्होंने समय का सदुपयोग करने के लिए अपने भाषण में क्या बात कही है?
यह सत्य है कि समय का सदुपयोग मानव जीवन व समाज के विकास का आधार है। हम बचपन से चीज़ों को पढ़ते आ रहे हैं कि सही समय पर सही कार्य करिए, अर्थात समय का सही इस्तेमाल बहुत आवश्यक होता है, तो उसको सही तौर पर हमें इस्तेमाल करना चाहिए। यदि मनुष्य व समाज समय रहते ए ए समय का सदुपयोग नहीं करेगा तो उसका विनाश निश्चित है। भारतेंदु ने उस काल में लोगों को समय की महत्ता स्पष्ट करते हुए बताया था कि यह समय आलस्य का नहीं है और ना ही हुक्का या चिलम पीने का है, ना ही आपसी मतभेद का है। देखिए क्या होता है, समय का उपयोग तो आप लोग अच्छी तरीके से जानते हो, आप लोग स्टूडेंट्स हो, बहुत ज़रूरी है सारी चीज़ों को समझना कि अब आज का समय आपके लिए क्या है, पढ़ने का है। अभी आपका इलेवेंथ है, फिर ट्वेल्थ है, इसके आगे आप जो कुछ भी अचीव करोगे, ये थोड़ा सा अभी पढ़ने और थोड़ा मेहनत करने का समय है, क्योंकि अगर इस समय हमने जमकर मेहनत कर ली, पढ़ाई कर ली, तो आगे आने वाले जो हमारे साठ सत्तर साल हैं, आप समझ लो साठ साल भी अगर हैं, तो वो बहुत आराम से गुजरेंगे। इसलिए पढ़ाई के लिए मेन आपको अभी फोकस करना है, यानी समय पर जो काम कर लिया जाता है वो आगे भविष्य के लिए हम सर्व लेते हैं। तो वही चीज़ भारतेंदु जी ने कहा कि हमारा देश जब आज़ाद हो गया तो उसके बाद या आज़ादी से पहले लोगों ने आलस से काम लिया, आज़ादी से पहले हो या आज़ादी के बाद हो, क्या हुआ कि भाई आज़ादी से पहले भी बहुत सारे लोग ऐसे हुए जिन्होंने आज़ादी के लिए कार्य किया, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्हें कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, जो हो रहा था सो होने दो। फिर जब हमारा देश स्वतंत्र हो गया तो भी लोगों में आलस व्याप्त था। तो उन्होंने बोला कि अभी आलस करने का समय नहीं है कि इन्होंने यहाँ पर बात बोली ना कि हुक्का या चिलम पीने का नहीं, ना ही आपसी मतभेद का है। यानी कि कहने का तात्पर्य का हुक्का और चिलम आदमी कब बैठता है, पीता है, जब उसे इत्मीनान होता है, बहुत आराम से बैठ के करता है। तो मतलब अभी इत्मीनान से बैठने का समय नहीं, और ना ही आपसी मतभेद की बात है। आपसी मतभेद क्यों क्या होता भाई, हमारे यहाँ बहुत सारे लोग जाति धर्म रहे ये थे, तो उन्होंने बोला कि हमें आपसी धर्म मतभेद नहीं माने। इस संबंध में लेखक ने इंग्लैंड के लोगों का उदाहरण देकर बताया कि वहाँ के किसान, गाड़ीवान, मजदूर, कोचवान भी ऐसे हैं जिनके पास थोड़ा सा भी समय होता है तो वह अखबार पढ़ते हैं और अपने देश की उन्नति के बारे में सोचते हैं, ना कि चिलम, हुक्का या गप्पे मारते हैं। इसीलिए हम भारतवासियों को भी समय का सदुपयोग कर देश की उन्नति में सहयोग देना होगा, जिससे देश की स्थिति सुधर सके। तो इन्होंने देखिए कितनी बड़ी बात बोली है कि इन्होंने जो है बताया कि हमारे पास, हम कहते हैं ना, हम पूरा दिन बहुत बिजी हैं, बहुत बिजी हैं, ठीक है, हम मानते हैं कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पूरा दिन काम करते हैं, लेकिन कुछ तो थोड़ा वक्त समय होता है। इसका उदाहरण उन्होंने बड़ा अच्छा किया कि जो आ, क्या कहते हैं, इंग्लैंड में बहुत सारे लोग हैं जो किसान हैं, जो गाड़ीवान है, मजदूर है, कोचवान है, ये सभी क्या हैं, ये फिजिकल लेवल करने वाले लोग हैं, यानी कि इनको फिजिकली लेवल बहुत पड़ता है, जितना भी लेबर पड़ता है बहुत लेबर पड़ता है। तो वो लोग जब थोड़ी देर भी खाली होते हैं, ये नहीं होता है कि आराम से सो गए वो कर लिए, नहीं, उस बीच भी वो लोग अखबार पढ़ते हैं। अखबार पढ़ के वो अपने देश के बारे में सारी चीज़ों को सीखते हैं, जानते हैं और ये कोशिश करते हैं कि वो अपना कैसे सहयोग दे सकते हैं देश की उन्नति के लिए। तो ये एक उदाहरण के तौर पर उन्होंने प्रस्तुत किया और ये बताया कि हमारे देश में भी फिजिकल लेबर करने वाले और बहुत सारे जो मेंटली लेबर करते हैं उन लोगों को के पास जब समय मिले तो उन्हें इस तरह की गतिविधियां करनी चाहिए जिससे वो किसी तरीके से देश के सही, देश की उन्नति में सहयोग दे सकें, ना कि अपने समय को बर्बाद करें। तो सीधे सीधे समय के सही उपयोग के लिए उन्होंने क्या बोला कि सही समय पर सही कार्य करिए, थोड़ा सा भी समय मिलता है तो उस दौरान ये कोशिश करिए, ऐसे काम करिए जिससे हमारे देश की उन्नति हो सके। प्रश्न संख्या दो है, भारतेंदु ने अपने भाषण में किन दो शैलियों का प्रयोग किया है, प्रकाश डालिए। भारतेंदु जी ने जो भाषण दिया उसमें दो शैलियों का इस्तेमाल किया है, वो क्या है देखिए, उन्होंने एक व्यंग्यात्मक शैली है, दूसरा दृष्टांत शैली है। व्यंग्यात्मक शैली यानी कि किसी पर तंज करने वाली बात होती है, दृष्टांत यानी कि जहां पर हम एक दृश्य को प्रस्तुत कर कर लोगों को सिखाने की कोशिश करते हैं। तो अब कैसे देखिए, भारतेंदु राष्ट्रभक्ति के रचनाकार थे। जो राष्ट्रभक्ति का मतलब आप समझ गए, अपने देश की भक्ति करते हुए रचनाकार हैं। उस समय भारत परतंत्रता की बेड़ियों में जकड़ा हुआ था और भारतीय लोग उस परतंत्रता के आदी हो चुके थे। मतलब उस समय हमारा देश परतंत्र था, अंग्रेजों के अंदर था। जब हमारे क्या कहते हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र जब लिख रहे थे तो क्या हम ये 1800 के लमसम की बात कर रहे हैं, ठीक है, 1890 और 80-90 के आसपास की बात है। तो उस दौरान हमारा देश क्या था, वो गुलाम था और गुलाम अंग्रेजी हमारे ऊपर शासन कर रहे थे, अत्याचार कर रहे थे और जिस तरीके से हो रहा था यहाँ के लोग आदी हो चुके थे उसको सहन करते करते। ऐसे में भारतेंदु एक उम्मीद की किरण बनकर उभरे। उन्होंने अंग्रेजों की नीतियों से लोगों को अवगत कराया, जिसके लिए उन्होंने व्यंग्यात्मक शैली इसको मुख्य रूप से अपनाया। परंतु इस भाषण में उन्होंने मुख्यतः दो शैलियों का प्रयोग किया। अब देखिए, हम आपको बता दें कि जब अंग्रेजी सरकार थी तो हम सीधा सीधा कोई भी रचनाकार हो कोई भी हो, सीधा कटाक्ष अंग्रेज सरकार के ऊपर नहीं कर सकता था। तो ये लोग हमेशा घुमा फिरा के लिखते थे। तो उन्होंने हमेशा व्यंग्यात्मक शैली में लिखा, जिससे क्या हो, बात घूम के पर इनडायरेक्टली अंग्रेज सरकार के ऊपर लगती थी। लेकिन जो भाषण अभी हमारे सामने प्रस्तुत किया गया है उसमें इन दो शैली यानी कि व्यंग्यात्मक और दृष्टांत शैली का इस्तेमाल किया गया है।
अब व्यंग्यात्मक शैली का कैसे किया गया उसको समझिए। भारतेंदु ने अपने भाषण में व्यंग्य परक शैली का प्रयोग किया है जिससे उनका व्याख्यान प्रभावशाली बने। जैसे अमेरिकन, अंग्रेज, फ्रांसीसी आदि तुर्की ताजी सब सरपट दौड़ते जाते। उस समय हिंदू काठियावाड़ी खाली ही खड़े खड़े टाप से मिट्टी खोदते थे। जापानी टट्टुओं को हाँफते हुए दौड़ते देखकर भी लाज नहीं आती। हम तो कुएं के मेढक, काठ के उल्लू, पिंजरे के गंगाराम ही रहे, तो हमारी कमबख्त कमबख्ती फिर कमबख्ती ही है। तो अब इसका मतलब देखिए, ये थोड़ा अब ये ऐसा बोला गया, ऐसी लैंग्वेज में बोला गया। एक तो पहली बात है कि भारतीयों के निकम्मे होने पर सीधे सीधे उन्होंने तंज कर दिया और जो है वो अंग्रेज सरकार के ऊपर भी व्यंग कर दिया, लेकिन एक भी इसमें लाइन जो है अंग्रेजों के समझ में ना आए, ये ऐसी बात कही गई। कैसे देखिए, उन्होंने क्या बोला, अमेरिकन, अमेरिकन का मतलब समझ गए, अमेरिका से संबंधित, अंग्रेज यानी कि ब्रिटिश से संबंधित, फ्रांसीसी फ्रांस से, आदि आदि क्या थे, तुर्की बाजी सब सरपट दौड़ते जाते, यानी कि ये सब अपना काम जो है वो बहुत मुस्तैदी से और बहुत रफ्तार से करते थे। उस समय हिंदू काठियावाड़ी खाली खड़े खड़े टाप से मिट्टी खोदते थे, यानी कि जो हमारे भारतीय लोग थे वो क्या कर रहे थे, वो खाली मस्ती आ रहे थे, आलसी आ, मतलब उनके ऊपर आलस से हावी था कि वो खाली टापों से यानी कि पैर से जो है ना मिट्टी खोदने का जो काम होता है वो काम कर रहे थे। अर्थात ये सभी निकम्मे थे, अपने कामों को ठीक से नहीं करते थे। जिस दौरान इन सभी देशों में प्रगति शुरू हो चुकी थी, भारतीय आलस से पूरी तरह सर्वाबोर थे, निकम्मे थे, कोई कार्य नहीं करना चाहते थे। ठीक है, फिर दूसरा आते हैं, जापानी टट्टुओं को हाफते हुए दौड़ते देखकर भी लाज नहीं आती थी, यानी कि अब अमेरिका से जापान की प्रतिस्पर्धा थी, ठीक है, अब वो जो है इतना प्रतिस्पर्धा थी कि वो एक महीने का काम एक दिन में कर रहे थे, जिससे वो बहुत तेजी से, बहुत स्पीड से हर एक काम को अंजाम देते थे। यही चीज उन्होंने बताई कि जापानी टट्टू हाँफते हुए दौड़ते देखकर भी लाज नहीं थी। हम, हम ये भी देख रहे थे कि जापानी कितनी तेजी से दौड़कर प्रगति कर रहे हैं, लेकिन तब भी हमारे लाज नहीं, शर्म नहीं थी कि हम थोड़ा हिल भी लें, यानी कि अपना निकम्मापन हम छोड़ दें। हम तो कुएं के मेढक थे, अर्थात हम सिर्फ एक ही जगह, मतलब जहां हम हैं उसी में खुश हैं। काठ के उल्लू थे, यानी कि बिल्कुल बेवकूफ थे। पिंजरे के गंगाराम थे, हम जहां थे हमारे लिए वही दुनिया हमारी सब कुछ थी। तो हमारी कमबख्त कमबख्ती फिर कमबख्ती ही है, यानी कि हम सब कुछ देख रहे हैं और देखने के बावजूद भी अपने आलस को छोड़ नहीं रहे हैं।
अब देखिए ये कितनी बड़ी बात उन्होंने बोली और कितनी व्यंग परक शैली में बोली, ठीक है ना। तो यानी कि वो व्यंग्यात्मक शैली को अपनाते थे लोगों पर तंज करने के लिए और सामने वाले को कुछ फर्क ना, मतलब जैसे अब अंग्रेजों को ले लो, अमेरिकन को ले लो, ये बात उनको वो लैंग्वेज ये समझ में ही नहीं आएगी, इसको ट्रांसलेट भी करेंगे तो भी उनके जो है हवाइयाँ उड़ जाएंगी, लेकिन भारतीय जो हैं वो इस चीज़ को समझ जाएंगे और उनको एक तरीके से टीस करते हुए बात को बोली गई है। दूसरी है दृष्टांत शैली। क्या है? लोगों को भली भांति अपनी बात समझाने के लिए भारतेंदु ने दृष्टांत शैली प्रयोग में की है। अब आप लोगों ने सभी ने दृष्टांत अलंकार पढ़ा है ना, उसी तरीके से ये दृष्टांत शैली होती है। अब उन्होंने इसका उदाहरण कैसे दिया देखिए। तीन मेढक एक के ऊपर एक बैठे थे। ऊपर वाले ने कहा जौक शौक, बीच वाला बोला गुमसुम, सबसे के नीचे वाला पुकारा गए हम। सो हिंदुस्तान भी साधारण प्रजा की दशा यही है, गए हम। तो कहने का तात्पर्य उन्होंने बताया कि ये एक दृश्य उन्होंने उपस्थित किया। अब यहां पर देखिए, सामने देखिएगा, तीन मेढक एक के ऊपर एक बैठे हैं, ठीक है, ये हुआ ना, तीन मेढक बैठे एक के ऊपर एक, बीच ऊपर वाला बोला जौक शौक, बीच वाला बोला गुमसुम, सबके नीचे वाला बुलाया बोला गए हम। अर्थात क्या, हमारे ऊपर जो है जो लोग शासन कर रहे हैं वो बड़े आराम से हैं, लेकिन हम क्या हैं, गए हम की स्थिति में, अर्थात हमारे सामने जो जैसा है हम वैसा ही एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो एक दृश्य को हमारे सामने प्रस्तुत किया कि किस तरीके से हमारे ऊपर बाहरी ताकतों ने कब्जा करके हमारी मनोस्थिति ऐसी बना दी है कि क्या हो रहा है हमें उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। फिर है दरिद्र कुटुंबी इस तरह अपनी इज्जत को बचाता फिरता है जैसे लाजवंती कुल की बहू वो फटे कपड़ों में अपने अंग को छिपाए जाती है, वही दशा हिंदुस्तान की है। अब यहाँ पे भी एक दृश्य प्रस्तुत किया। अब दृश्य कैसे उन्होंने प्रस्तुत किया कि दरिद्र कुटुंबी इस तरह अपनी इज्जत बचाता है, यानी कि एक गरीब परिवार अपनी इज्जत किस तरह बचाता है, जैसे लाजवंती कुल की बहू, यानी कि एक बहुत ही संपन्न परिवार की बहू के वस्त्र फटे हों और वो अपने अंगों को ढांपने के लिए जो है उसे छिपाने या सिकुड़ कर चलने की कोशिश करती है। तो हम हिंदुस्तानी की दशा भी ऐसी है, यानी कि हमारी दशा बहुत ही जीर्ण शीर्ण हो चुकी है और हम उसे बस ढांपने की कोशिश जैसे तैसे कर रहे हैं। तो ये दृश्य को उपस्थित करके वो लोगों को समझाने की कोशिश करते थे। प्रश्न संख्या तीन है, भारतेंदु ने धर्म के किन किन दोषों को उजागर किया है। हमारे पिछड़ने का बहुत बड़ा कारण और हम पर लोग बाहरी ताकतों का इस तरीके से शासन करने का बहुत हद तक कारण हमारे धर्म को जाता है, क्योंकि धर्म ने हमें काफी हद तक अंधविश्वासी बना दिया।
तो इसके कौन से दोषों को उन्होंने उजागर किया है, कौन कौन से दोष हैं देखिए। भारतेंदु ने धर्म के निम्नलिखित दोषों को उजागर किया है। पहला है, लोगों ने धर्म के वास्तविक अर्थ ग्रहण के स्थान पर उसके आवरण का चोला ओढ़ लिया है। धर्म तो केवल परमेश्वर के चरण कमल का भजन है। अब उन्होंने क्या बताया कि धर्म का एक्चुअल में जो वास्तविक रूप है, हम में से किसी ने उसको समझा नहीं है। सिर्फ हम उसका एक आवरण यानी कि चोला ओढ़ लेते हैं कि हाँ हम इस धर्म के हैं, लेकिन हम धर्म के सही रूप को नहीं समझते। धर्म क्या है, वो ईश्वर के पैरों में पड़े हुए एक कमल के समान है, दिया है ना। धर्म तो केवल परमेश्वर के चरण कमल का एक भजन है। जिस तरीके से ईश्वर के चरण में एक कमल पड़ा होता है, उसी तरीके से धर्म भी होता है। कहने का तात्पर्य यह है कि धर्म हमें सिर्फ अच्छी बातों को सिखाता है, ईश्वर जो है, जो चाहते हैं वही धर्म हमें सिखाता है, लेकिन हम क्या है, हम उसे अपनी सुविधा के अनुसार इस्तेमाल करते हैं कि नहीं, हम भाई धर्म ने हमको क्या सिखाया, आपको सारी अच्छी बातें सिखाई, लेकिन धीरे-धीरे उसमें इतनी रूढ़ियां, इतने अंधविश्वास भरते चले गए कि लोग उसके बंधन में जकड़ते चले गए और एक्चुअल में धर्म का जो रूप था वो कहीं ना कहीं खो गया। ये लोगों ने इसी को जो एक्चुअल रूप था वो कहीं चला गया और लोगों ने सिर्फ उसके नाम मात्र को, चोले को ओढ़ लिया कि ये हमारा धर्म है, मगर उसके सही स्वरूप को वो लोग अभी तक समझ नहीं पाए। नेक्स्ट आते हैं, महात्मा बुद्धिमान ऋषियों के वंश के लोगों ने अपने बाप दादाओं का मतलब ना समझकर बहुत से नए नए धर्म बनाकर शास्त्रों में धर दिए। बस सभी तिथि व्रत और सभी स्थान तीर्थ हो गए। अब क्या हुआ, हमारे जो जिस समय हमारे हरिश्चंद्र जी थे, उन्होंने उस समय के महात्माओं के ऊपर तंज करते हुए, जो ऋषि मुनि हैं उन पे धर्म तंज करते हुए बोला कि आपके जो पूर्वज महात्मा यानी कि बहुत ही जो बुद्धिमान हुआ करते थे, उन्होंने जो धर्म शास्त्रों को लिखा है, आपने उनके लिखे हुए शास्त्रों को नहीं समझा, आपने अपने हिसाब से ही उनमें से चीजों को लिया, यानी कि अर्थात जो हमारे वेद और शास्त्र थे, जो हमारे बहुत ही ज्ञानी ऋषि मुनियों ने लिखे थे बहुत ही प्राचीन काल में, तो फिर धीरे धीरे लोगों में जो जो ऋषि मुनि उनके अनुयायी बनते गए, आगे आते गए, उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपने हिसाब से उन धर्म में चीज़ों को तब्दीलियां करी और हर धर्म के साथ एक नए धर्म को जोड़ते चले गए। अर्थात एक्चुअल में जो चीज़ें निकल कर आई थी धर्म की, तोड़ मरोड़ तोड़ मरोड़ करते करते वो धर्म कुछ का कुछ हो गया और कुछ नई चीजें निकल कर आ गई। बस सभी तिथि व्रत हो गए और सभी स्थान तीर्थ हो गए। उन्होंने सभी जगहों को क्या बताया, सभी तीर्थ, सभी तिथि क्या कहते हैं व्रत और सभी तीर्थ जो स्थान तीर्थ होने का तात्पर्य है कि सबने अपने मन से अपनी जो है एक नए नए धर्म को बनाया, यानी कि अपने हिसाब से धर्म को तोड़ा मरोड़ा।
और अपने हिसाब से उन्होंने बोला कि ये चीज़ अच्छी है, आपको ये मानना है, वो चीज़ अच्छी है, ये जगह जाना है, ये पूजा करनी है, ये दिन अच्छा है आप ये कर लीजिएगा, वो दिन अच्छा है ये कर लीजिएगा। मतलब सबने अपने हिसाब से तोड़ना मरोड़ना शुरू कर दिया और सही वास्तविक में जो धर्म था वो कहीं का कहीं खो गया। तो ये दूसरा दोष था। फिर आते हैं धर्मशास्त्रों में ऐसी मान्यताओं का होना जो समाज विरोधी है, जैसे जहाज का सफर ना करना, विधवा विवाह ना करना तथा बाल विवाह करना आदि। तो सबसे बड़ा दोष ऐसा धर्मशास्त्रों में, हमने बताया ना, समय के साथ धर्मशास्त्रों के साथ ऐसा खिलवाड़ किया गया, ऐसी ऐसी मान्यताएं निकल के आ गई जो हमारे समाज के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी। लोग मानते थे कि पानी के जहाज का सफर नहीं करना चाहिए, पानी में जो जहाज जाता है उसका सफर नहीं करना चाहिए, बहुत अशुभ होता है। तो इससे क्या हुआ, हम अपने देश के अंदर बंधे रह गए, बाकी देशों से हम संपर्क नहीं साध पाए और हम काफी हद तक पिछड़े रह गए। फिर दूसरा क्या था, विधवा विवाह ना करना। जो लड़कियां छोटे, एक तो आप बाल विवाह कर देते हो, छोटे छोटे बच्चों की शादी कर देते हो, फिर लड़के मर जाते हैं तो वो लड़कियां इतनी छोटी सी उम्र में विधवा हो जाती हैं, फिर आप उनका दूसरा विवाह नहीं करते हो, तो इस तरीके से उन लड़कियों का जीवन कितना प्रताड़ित हो जाता है, हो जाता है कि नहीं होता जाता, कितनी मुसीबत में वो अपनी लाइफ जीती हैं। तो इस तरीके से ये क्या है, धर्मशास्त्रों में ऐसे बहुत सी रूढ़ियां और परंपराएं हैं जो कि समाज विरोधी हैं, जो समाज के नियमों और समाज के लोगों के खिलाफ कार्यरत हैं। प्रश्न संख्या चार है, लेखक ने कौन-कौन सी बातों का उल्लेख किया है जो समाज विरुद्ध मानी जाती हैं किंतु धर्मशास्त्रों में उनका विधान है। जैसा कि अभी हमने तीन बताया आपको कि समुद्र के जहाज का सफर नहीं करना, विधवा विवाह ना करना, बाल विवाह करना, ऐसी बहुत सी चीजें हैं जो बताई गई हैं, जो धर्मशास्त्रों में लिखी हैं मगर जो समाज विरोधी हैं। देखिए, जब हमारे शास्त्रों का निर्माण हुआ था तो उस समय ऐसे कोई भी दोष हमारे शास्त्रों में नहीं थे, ऐसे कोई भी नियम, ऐसी कोई भी रूढ़ी, कोई भी परंपरा नहीं थी। लेकिन जैसे जैसे समय बीता और कुछ स्वार्थी लोगों के हाथ में ये हमारे धर्मशास्त्र और वेद पड़े, उन्होंने अपने अपने हिसाब से अपनी अपनी चीजों के हिसाब से उनमें तोड़ मरोड़ किया। इसीलिए ये सारी जो कुरीतियां और परंपराएं हैं हमारे धर्मशास्त्रों में ऐड होती चली गईं। लेखक ने ऐसी निम्नलिखित बातों का उल्लेख किया है। पहला है, धर्मशास्त्रों के अनुसार जहाज के सफर का निषेध कहा गया है। आपसे बोला गया है कि हमारे धर्मशास्त्रों में लिखा है कि पानी का जो जहाज होता है उस पे आपको सफर नहीं करना है, ठीक है। ये कितना गलत है। हमारा व्यापार इससे हो सकता है, आवागमन हो सकता है, एक देश में हम जाकर बहुत कुछ प्राप्त कर सकते हैं, वहाँ से ला सकते हैं, अपने बने सामान को वहाँ पर भेज सकते हैं। लेकिन ये बहुत पहले से निषेध था, इसलिए लोगों ने, लेकिन जैसे जैसे लोगों ने समझा, इस परंपरा को तोड़ा और आगे बढ़े। अब तो बहुत सारा भाई कहते हैं इम्पोर्ट एक्सपोर्ट होता है पानी के जहाज़ों के ज़रिए, होता है कि नहीं होता है? तो वो चीज़ बताई कि अगर ये काम बहुत पहले से कर रहे होते तो हमारा देश बहुत प्रगति कर चुका होता।
फिर है विधवा विवाह के कड़े कड़े विरुद्ध थे। अब यानी कि विधवा विवाह नहीं करना, अगर कोई लड़की जो है विधवा हो गई तो एक तो उसका विवाह होना ही नहीं है, और दूसरे जो नियम है कि उसे घर का एक बहुत ही गंदा सा खराब सा अंधेरे वाला कोना दे देना है, चटाई एक सूखी दे देनी है, खाना पीना नहीं खाना, सर मुंडा देना, ऐसे गंदे नियम थे कि जिसे कहा नहीं जा सकता है कि ऐसे कोई एक सभ्य समाज में इस तरीके के नियम होने चाहिए जैसे एक विधवा को लेकर नियम थे पहले। बाल विवाह के पक्षधर, जबकि समाज के विकास में ये अवरोध है। छोटे छोटे बच्चों का विवाह कर दिया जाता था। जो बच्चे अबोध हैं, जिन्हें ये नहीं पता कि हमारा पार्टनर कैसा है, हमारा भविष्य कैसा होगा, आप उनका विवाह कर देते हो, आपस में बांध देते हो, भाई बड़े होकर वो एक दूसरे का नहीं मैच करें, कुछ नहीं करें, तो एक अच्छे समाज के डेवलपमेंट के लिए ये बहुत बड़ा रोड़ा है। धर्मशास्त्र कुलीन प्रथा, बहु विवाह आदि के समर्थक। अब क्या है कुलीन प्रथा, यानी कि कुल में ही जो है वो विवाह होना। बहु विवाह प्रथा यानी कि एक आदमी जो है वो कई शादियां कर सकता था, ऐसे भी कई नियम थे। स्त्री शिक्षा में पूर्णता विरोध था। हमारे शास्त्रों में स्त्री शिक्षा पर पूरी तरीके से प्रतिबंध था, लड़कियां या स्त्रियां शिक्षा प्राप्त नहीं कर सकती थी, मगर ऐसा नहीं था। जब हमारे शास्त्र लिखे गए थे, ऐसे बहुत सी जो हैं क्या कहते हैं लोगों के, स्त्रियों के बारे में उल्लेख है जो बहुत महाज्ञानी हुआ करती थी। फिर है धर्मशास्त्र धर्म, जाति, वर्ग तथा वर्ण व्यवस्था को बढ़ावा देता था। जो धर्मशास्त्र है वो हमारे धर्मों में ही जो अलग अलग वर्ण बना दिए गए थे उनको हमेशा बढ़ावा देता रहा। जैसे ब्राह्मण हो गया, आपका क्षत्रिय हो गए, बनिक हो गए, शूद्र हो गए, इस तरीके से इसे अलग अलग वर्णों में बांट दिया गया। ये वर्ण व्यवस्था जब हमारा धर्म शुरू हुआ था तब से था, लेकिन तब ये वर्ण व्यवस्था लोगों के कर्मों के हिसाब से डिसाइड थी, उनके जन्म के आधार पर डिसाइड नहीं थी। यानी कि कोई व्यक्ति किसी भी परिवार, मतलब मान लीजिए एक परिवार में तीन बच्चे हैं, एक बच्चा पढ़ने में अच्छा है तो वो कहाँ चला जाता था, ब्राह्मण वर्ग में चला जाता था। दूसरा जो है वो व्यापार में बड़ा अच्छा था तो वो बनिक जो है वो आ जाता था व्यापार वर्ग में, बनिक बन जाता था। दूसरा जो है युद्ध कला में बड़ा अच्छा था तो वो क्षत्रिय हो जाता था। तो इस तरीके से क्या होता था, जन्म चाहे आपका एक पे परिवार में हो, लेकिन आपके कर्म जिस हिसाब से होते थे आप उस वर्ण में सम्मिलित हो जाते थे। लेकिन धीरे धीरे ये चीजें क्या हो गई, ये जन्म के आधार पर डिसाइड हो गई। आपका जन्म जिस कुल में हो गया, आप चाहे आपके कर्म जैसे भी हो, आप ब्राह्मण कुल में जन्मे हो, लेकिन आपके कर्म, आप जैसा भी कर्म कर रहे हो आप हमेशा ब्राह्मण रहोगे। तो ये जन्म के आधार पर धीरे धीरे बदल गया। इस तरीके से ये धर्मशास्त्र जो है जाति, धर्म और वर्ण को बढ़ावा देने लगे थे। तो ये सभी दोषों को उन्होंने हमें बताया। इस प्रकार भारतेंदु ने स्पष्ट किया कि धर्मशास्त्रों में अनेक बातें समाज विरोधी हैं जिनके चलते भारत की उन्नति असंभव है। इसलिए भारत के विकास में बाधक इन सभी कुरीतियों को समाप्त करना है।
तो हमारे धर्मशास्त्रों में जो इस सारी कुरीतियां हैं, इन कुरीतियों को जब हम समाप्त करेंगे तभी हमारा देश उन्नति कर सकता है। अब इसका साक्षात प्रमाण आपके सामने है। ये जितनी कुरीतियां बताई गई हैं, आज के, हम आज की बात कर रहे हैं, भारतेंदु समय की बात नहीं कर रहे हैं, हम आज की बात कर रहे हैं। ये कुरीतियां देखिए आज के समय में पालन नहीं होती। लोग वर्ण जाति भेद नहीं मानते हैं आज के समय में ज़्यादा। लोग क्या कहते हैं, विधवा विवाह का जो विरोध था आज नहीं होता, बाल विवाह के कड़े नियम हैं, ठीक है। तो ये लोग पानी के जहाज का व्यापार भी कर रहे हैं आज। आज हमारा देखिए देश उन्नति कर रहा है। यानी कि ये सब जो चीज़ें थी हमारे देश की उन्नति में बाधक थी, ये चीज़ भारतेंदु हरिश्चंद्र ने बहुत पहले ही कह दिया था। प्रश्न संख्या पांच है, लेखक ने अंग्रेजी नीति व उसकी कर्तव्यबद्धता की प्रशंसा की है, पाठ के आधार पर स्पष्ट कीजिए। अंग्रेजों की जो नीति है और जो अपने कर्तव्य के लिए जो वो इतने लोग डिवोटेड रहते हैं अंग्रेज, यानी कि उनका जो काम है वो उनके लिए बहुत ही पूजनीय है और वो सर्वोपरि है। इस बात का जो है लेखक ने बहुत प्रशंसा की है, ये आपको बताना है। देखिए कैसे दिया है। लेखक ने अपने भाषण में अंग्रेजी नीति व कर्तव्यों को दृष्टांत बनाकर उनकी प्रशंसा व भारतीयों को राष्ट्र के प्रति सचेत किया है। उन्होंने क्या बताया है कि जो अंग्रेजी, अंग्रेज जो लोग होते हैं ना, वो अपने काम के प्रति बहुत ही ज़्यादा डिवोटेड रहते हैं। इसके कई उदाहरण प्रस्तुत करते हुए लोगों को, यानी भारतीय लोगों को भी अपने राष्ट्र के प्रति वैसे ही प्रेम रखने और कर्तव्यबद्धता करने का के लिए प्रेरित किया है। कैसे उन्होंने दिया? पहला है, लेखक ने बलिया मेले में आयोजन की प्रशंसा करते हुए कहा हुए ए वहां के कलेक्टर रॉबर्ट साहब की तुलना अकबर से करी। अब जो वहां पर जिस व्यवस्था के साथ वो मेला ऑर्गेनाइज किया गया था, उन्होंने क्या बोला कि जैसे अकबर के समय में, भाई आपको पता है कि मुगल के बाद जो है अंग्रेज आए, तो वहां का जो मेला ऑर्गेनाइज किया गया वो इतना व्यवस्थित था कि उन सभी को देखकर जो वो मेले के वहां के कलेक्टर थे रॉबर्ट साहब, उनकी तुलना अकबर से करी कि अकबर भी बहुत सारे बाजारों को सजवाते थे ना, तो बताया कि उन्होंने बहुत अच्छी, तो इस तरीके से उन्होंने जो अच्छा काम किया उसकी प्रशंसा भी उन्होंने करी। अंग्रेजों की धर्म नीति व राजनीति परस्पर मिलती हुई है, जिससे दिन प्रतिदिन उनकी उन्नति हो रही है। हमें भी उनकी नीतियों को अपनाकर देश की प्रगति करनी चाहिए। तो उन्होंने बताया कि अंग्रेजों का जो धर्म है, उनका धर्म क्या था, वो क्रिश्चियंस हैं, ठीक है। उनका जो धर्म की जो नीतियां, धर्म में जो चीजें बताई गई हैं वो उनकी राजनीति से एकदम मिलती जुलती हैं, लेकिन और ये हमेशा उनकी प्रगति का कारण बनती है। लेकिन हमारे यहाँ क्या था, हमारे धर्म की जो नीतियां हैं वो सब ऐसी थी जो हमारी उन्नति को रोक रही थी। हम्म तो इसलिए उन्होंने बोला कि हमें उनकी धर्म नीतियों से प्रेरणा लेनी चाहिए, हमें ऐसी धर्म नीतियों को बनाना चाहिए जो हमारी राजनीति से पूरी तरीके से मेल खाएं और हमारे देश की उन्नति के लिए कार्य करें।
लेखक को अंग्रेजी शासन के विकास के सभी साधनों की उपलब्धता दिखाई पड़ती थी। अंग्रेजी शासन व्यवस्था जिस तरीके से शासन करती थी, हम ये अगर हम एक पल को ये भूल जाएं कि उन्होंने हमारे ऊपर कितने अत्याचार किए हैं, हम सिर्फ उनकी अगर शासन नीति की बारे, बारे में बात करें तो आप ये देखेंगे उन्होंने एकजुट होकर इस तरीके से अपनी शासन नीति चलाई कि उनका देश बहुत ज़्यादा माना कि उन्होंने हम हमको प्रताड़ित करके, हमारा शोषण करके जो है उन्नति और प्रगति पाई, लेकिन जो नीति उन्होंने अपनाई थी, यानी कि वो एकजुट होकर कर्तव्यबद्धता के साथ कार्य करते थे, ए, तो उनका देश इतना उन्नति। तो हम भी अगर एकजुट होकर कर्तव्यबद्धता के साथ काम करें, मगर हाँ किसी को प्रताड़ित नहीं करें, शोषित नहीं करें, तो क्या हम अपने देश की उन्नति नहीं कर सकते हैं? ये चीज उन्होंने कही। फिर है, लेखक इंग्लैंड के कोचवान की प्रशंसा करता है और भारतीयों को भी उनकी तरह बनने का परामर्श देता है। तो कोचवान, कोचवान का मतलब जानते हो ना, पहले क्या करते थे, तांगे चलते थे जिसमें ऐसे करके केबिन्स बने होते थे, तो उनको चलाने वाले को क्या बोलते थे, कोचवान बोलते थे। तो वो कोचवान वगैरह लोगों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने का, जैसे आजकल हमारे यहाँ ऑटो है, ये सब चीज़ें चलती है ना, तो ऑटो ड्राइवर इधर से उधर लेके जाते हैं, उसी तरह कोचवान इधर से उधर लेके जाते थे। तो उनको जब खाली समय मिलता था ना, तो वो क्या करते थे, वो अखबार पढ़ते थे। तो हमें भी, यहाँ के लोगों को भी इसी तरीके से कार्य करना चाहिए। प्रश्न संख्या छह है, लेखक ने वर्षों पहले दिए गए भाषण में जिन समस्याओं का उल्लेख किया है उनमें से आज कौन-कौन सी प्रासंगिक हैं, वर्णन कीजिए। लेखक के भाषण में बहुत सारी जो हैं, समस्याओं के बारे में बताया गया कि हमारे देश में ये ये समस्याएं थी, क्या वो समस्याएं आज के समय में भी हैं, ये आपको बतानी है। ठीक है, बहुत सारी उन्होंने उस समय के, अब उस समय तो हमारा देश जो है वो परतंत्र था, लेकिन आज तो स्वतंत्र है, प्रगति कर रहा है, लेकिन क्या वो समस्याएं आज भी हैं? भारतेंदु ने अपने भाषण में उन सभी सामाजिक दोषों का स्पष्ट किया है जो आज की यथास्थिति में बने हुए हैं। जैसे क्या है, आज हम स्वतंत्र हैं तब भी विश्व के अन्य देश हमसे अधिक उन्नत हैं। उस समय भी क्या था, बाकी सारे जितने विश्व के देश थे, अमेरिका हो, फ्रांस हो, रूस हो, सभी हमसे ज़्यादा प्रगति, प्र-, उन्नति कर रहे थे। आज भी वो देश हमसे उन्नति कर रहे हैं। अब ये ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि हमने तो भाई, हम तो परतंत्र थे। आज से 75 साल पहले हम आज़ाद हुए और आज़ाद होने के बाद हमने धीरे-धीरे प्रगति करनी शुरू करी। तो हमारा जो प्रगति का स-, जो स्टार्टिंग थी वो बहुत देर से हुई, लेकिन बहुत स्लो भी हुई। तो ये समस्या पहले भी थी और ये आज भी है। राजा महाराजा के ही समान आज हमारी सरकार भी अपने ही हितों में तल्लीन है। आम जनता व देश की प्रगति से उन्हें कोई सरोकार नहीं है। यानी कि आज की जो सरकार है वो आज भी जो निम्न तबके के लोग हैं उनकी समस्याओं पर ध्यान नहीं देती। जैसे पहले थे राजा महाराजा जो हुआ करते थे वो अपनी, अपने बारे में ही सोचते थे, उनकी प्रजा में जो लोग निम्न हैं किस तरह की परेशानियां झेल रहे हैं उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। उसी तरह की आज की सरकारों के साथ भी है।
नेक्स्ट है, विभिन्न धर्मों के लोग आपस में लड़कर सांप्रदायिकता आज भी फैला रहे हैं, जिन्हें भारतेंदु ने अपने समय के काल में भी एकता का पाठ पढ़ाया था। उस समय भी जाति प्रथा, वर्ण व्यवस्था, भेदभाव, छुआछूत, ये सब कुछ समाज में व्याप्त था। तो आज भी है, आज मतलब जितना प्रबल पहले था आज उतना प्रबल नहीं है, लेकिन हम ये नहीं बोलेंगे कि समाप्त हो चुका है। आज भी है लेकिन कम है। लोग आज भी देखिए, ऐसा तो है नहीं कि सांप्रदायिक दंगे नहीं हो रहे, कितने सारे धर्म के नाम पर धंधे हो, जो है दंगे हो जाते हैं, लोगों में आगजनी हो जाती है, झगड़े हो जाते हैं, मारकाट हो जाती है, तो आज भी होता है, लेकिन जितना पहले था उतना प्रबल आज नहीं है। आज भी बाल विवाह, स्त्री शिक्षा, विधवा विवाह को हमारे समाज में पूर्णतः स्वीकारा नहीं गया है। आज भी बहुत जगहों पे आप देखेंगे, अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले मैं पेपर पढ़ रही थी, तो ये बाल विवाह का एक गांव में, राजस्थान के एक गांव की बात हमने पढ़ी थी। तो मतलब बाल विवाह अभी भी कई इंटीरियर इलाकों में होता है। स्त्री शिक्षा आज भी लड़कियों को गांव वगैरह में पढ़ने नहीं दिया जाता है। विधवा विवाह, विधवा को समाज से बिल्कुल अलग, आप भी अगर आज आप देखेंगे तो बहुत जगह विधवा आश्रम आपको आज भी मिलेंगे। तो जो चीज़ें उस समय इतनी प्रबल रूप में एक समाज के एक नियम के रूप में फॉलो करी जाती थी, आज उस नियम के रूप में तो फॉलो नहीं करी जाती हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि समाप्त हो गई हैं, आज भी ये हैं समाज में। धर्म का वास्तविक अर्थ आज भी लुप्त है, उसके स्थान पर केवल बाह्य आडंबर ही समाज में विद्यमान है। साथ ही कट्टरपंथी विचारधारा दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। कहने का मतलब धर्म का जो वास्तविक अर्थ है, जो हमें आपस में मिलजुल कर रहना, परोपकार, मनुष्यता, बड़ों का आदर, छोटों से प्यार, सभी प्राणियों की देखभाल के बारे में बताता है, वो अर्थ आज भी नदारत है। आज भी लोग धर्म को बाह्य आडंबरों के रूप में ही देखते हैं। तीर्थ स्थानों पर जाना है, उनको पूजा करनी है, चार बार पांच बार क्या कहते हैं अगरबत्ती जलानी है, माला फेरनी है, ये सारे काम करते हैं। लेकिन दिल से जो है एक धर्म हमें जो चीज़ सिखाता है हम उसे एक्सेप्ट नहीं करते। दिखावा हम बहुत करते हैं, लेकिन जो एक्चुअल में धर्म, जैसे हम मान लीजिए कि हम बहुत बड़े पुजारी हैं कि हम सुबह पूजा करते हैं, शाम को पूजा करते हैं, तुलसी जी को पानी चढ़ाते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन अगर हम रास्ते से जा रहे हैं और हम देख रहे हैं कि जो है एक कुत्ता जो है सड़क पर भूखा प्यासा पड़ा है, तो हम उसको क्या खाना पानी नहीं दे सकते? तो यहाँ पर हम धर्म को उल कर रहे हैं। आप जो है घर में चाहे पचास पकवान बनाकर भगवान जी की मूर्ति के आगे लगा दीजिए, हम हमको उससे कोई लाभ नहीं होगा। लाभ हमें किससे होगा? जब हम किसी भूखे को रोटी देंगे, तब वो सही धर्म कहलाता है, ठीक है ना। तो धर्म में हम आडंबर बहुत कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में धर्म क्या कहता है हम उसकी तरफ ध्यान नहीं दे रहे हैं।
आज भी जाति, धर्म, वर्ग तथा लिंग के आधार पर भेदभाव की जड़ें व्याप्त हैं। तो आज भी हम जाति भेद मानते हैं, लिंग भेद मानते हैं, सभी कुछ आज भी समाज में है, लेकिन हाँ उतने प्रबल रूप में नहीं है जितना पहले माना जाता था। प्रश्न संख्या सात है, लेखक ने हिंदुओं व मुसलमानों को क्या परामर्श दिया है? भाई ये दो ऐसे धर्म रहे जो बहुत ही प्रबल रूप में शुरू से लेकर अभी तक हैं और जिनमें आपसी मतभेद भी बहुत ज़्यादा होता रहा। तो भारतेंदु जी ने देखा कि भाई ये दो धर्म जो हैं वो बहुत ही प्रबल रूप में हिंदुस्तान में हैं और बहुत झगड़े भी होते हैं, तो उनको भी उन्होंने कुछ सलाह दी है। क्या दी है देखिए, लेखक ने हिंदुओं और मुसलमानों को आपस में मिलकर रहने को कहा, साथ ही मुसलमानों से कहा कि इस हिंदुस्तान में बसकर हिंदुओं को नीचा समझना छोड़ दो, यानी कि आप बाहर से आए हो, यहाँ पर आकर बसे हो, तो अब आप बाहर बाहरी से आए हो ना, तो यहाँ के रहने वालों को नीचा मत दिखाओ और भाइयों की भांति हिंदुओं से बर्ताव करो कि वो आपके भाई हैं, इस तरीके से आपको बर्ताव करना है। ऐसी बात ना करो जो हिंदुओं का जी दुखाने वाली हूँ। ऐसे कोई भी काम आपको नहीं करना है कि हिंदुओं का दिल दुखे। आलस, हठधर्मी सब छोड़कर हिंदुओं के साथ तुम भी दौड़ो, एक एक दो हो जाओ और पुरानी बातें दूर करो। उन्होंने बोला कि हिंदू अगर दौड़ रहा है, कह रहा है, कह दौड़ने का तात्पर्य यहाँ है कि अगर हिंदू अपने देश की प्रगति और उन्नति के लिए काम कर रहा है तो तुम भी इस देश को अपना समझो और तुम भी उसके साथ हाथ से हाथ मिलाकर, कंधे से कंधा मिलाकर इस देश की प्रगति के लिए काम करो। पुरानी बातों को भूल जाओ, यानी कि पुराने जो कुछ हुआ, चीजें हुई, उनको भूल जाओ। हिंदू भाई तुम भी मत मतांतर का आग्रह छोड़ो, यानी कि तुम भी जो है हमारा मत ये है, हमारा वो मत है, ये भेदभाव को तुम छोड़ दो। आपस में प्रेम बढ़ाओ, इस महामंत्र का जाप करो। जो हिंदुओं हिंदुस्तान में रहे चाहे किसी रंग जाति का क्यों ना हो, हिंदू हिंदू की ही सहायता करो। बंगाली, मराठी, पंजाबी, मद्रासी, वैदिक, जैन, ब्राह्मण, मुसलमान सब एक एक का हाथ एक पकड़े। तो कहने का मतलब है उन्होंने हिंदुओं से आग्रह किया है कि जितने भी लोग हैं उन जो यहाँ इस देश में रह रहे हैं, इस देश की भूमि पर रह रहे हैं, उन्हें तुम हिंदुस्तानी समझो और एक दूसरे का हाथ समझो। ये मत समझो कि ये बंगाली है कि मराठी है कि हिंदू है कि मुसलमान है, ये तुम्हें नहीं समझना है। तुम्हें ये समझना है कि अगर ये इस भूमि पर रह रहा है तो ये हिंदुस्तानी है और उसका हाथ पकड़कर चलो, अपना भाई समझकर मानकर आगे बढ़ो। तो इस तरीके से इन्होंने हिंदू और मुसलमान दोनों को ही परामर्श दिया है। प्रश्न संख्या आठ है, लेखक ने अपनी कमियों के मूल कारण खोजने के लिए क्यों कहा है? लेखक ने बोला है कि हम सभी को अपनी कमियों को खोजना है और उन कमियों का कारण क्या है कि आखिर हमारे अंदर ये कमी क्यों है। मूल कारण, मूल का मतलब होता है जड़। कोई भी चीज होती है ना उसकी अपनी एक जड़ होती है।
अगर हमें कोई चीज़ अच्छी लग रही है, मान लीजिए कोई चीज़ अच्छी लग रही है, अब आपको मान लीजिए कोल्ड ड्रिंक अच्छी लगती है, तो कोल्ड ड्रिंक क्यों अच्छी लग रही है, इसके मूल में क्या है, क्यों? क्योंकि वो मीठी होती है, हमें तुरंत का तुरंत रिफ्रेश करती है, इसलिए हमें, यानी कि कोई भी चीज़ हमें अच्छी लग रही है, बुरी लग रही है, हमारे अंदर कोई भी कमी है या हम किसी चीज़ को नकार रहे हैं, तो हर चीज़ का अपना एक कारण होता है, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, मूल कारण। तो कोई भी अगर अंदर आपके कोई कमी है तो उसका कारण क्या है, उसको खोजने का प्रयत्न कीजिए। किसी भी देश की प्रगति के लिए आवश्यक है कि समाज व उसके लोगों के दृष्टिकोण में सुधार होना, यानी कि हम, हमारा जो समाज है और हमारे देखने का जो नज़रिया है उसमें सुधार होना ज़रूरी। किसी भी चीज़ को हम किस नज़रिए से देखते हैं, इस चीज़ का सुधार होना चाहिए। जैसे हम देखते हैं ना कि बहुत हम चीज़ है, कोई गिलास में पानी है तो अगर कोई व्यक्ति पॉजिटिव है तो ये क्या बोलेगा कि आधा गिलास भरा हुआ पानी है। अगर कोई निगेटिव है तो उसकी कमी पहले देखेगा, अरे ये गिलास तो आधा है, ठीक है ना। तो हम किसी भी चीज़ में पॉजिटिव देख रहे हैं या निगेटिव देख रहे हैं, ये हमारा पॉइंट ऑफ व्यू यानी कि दृष्टिकोण होता है। तो किसी भी व्यक्ति को किसी भी चीज़ को देखने के दृष्टिकोण में सुधार करना चाहिए। सर्वप्रथम हमें अपनी कमियों के कारण जानने होंगे कि दोष कहाँ है। हम अगर किसी चीज़ को कहीं देखते हैं, मान लीजिए अगर हम किसी व्यक्ति पर किसी तरह का दोषारोपण करते हैं, किसी की कमी निकालते हैं, तो ये देखिए कि आपके अंदर कमी कितनी है। तो जैसे बोलते हैं ना, हम किसी पर उंगली उठाते हैं तो एक उंगली हम उसकी तरफ उठा रहे हैं, मगर बाकी तीन उंगलियां हमारी तरफ उठ रही, यानी कि हमारे अंदर दोष ज़्यादा है, उस व्यक्ति के अंदर दोष कम है। तो किसी भी चीज़ों में हम क्या है, अगर दोष देख रहे हैं तो हम ये देखें कि हमारी कमी क्या है। आखिर हम भारतीय अन्य देशों से पिछड़ क्यों रहे हैं? हमें अपने दोषों को खोजना होगा। जैसे हमें धर्म की आड़ व आडंबर को नष्ट करना होगा, अपने धन व मान का बलिदान करना होगा, सुख सुविधाओं में लिप्त लोगों को चोरों व लोगों व चोरों को बाहर निकालकर समाप्त करना होगा। सीधे सीधे उन्होंने कैसे बोला कि हमारे अंदर की कमियां क्या हैं, कि हम धर्म की आड़ और आडंबर में छिपे रहते हैं, कि हमारा धर्म ये कह रहा है, हमारे धर्मशास्त्रों में ये लिखा है, हमारा दिखावा ये, हम इसमें फट पड़े रहते हैं, ठीक है, हम इसकी आड़ ले लेते हैं, इसलिए हम आगे नहीं बढ़ते। अपने धन और मान का बलिदान, हमारे पास बहुत ज़्यादा धन है, मान है, इसलिए हम कोई काम नहीं करना चाहते, तो वो चीज़ें आपको अपने पास है। तो ये कमियां हैं जो हमें कर, कर्मठ होने से रोकती हैं, तो इन सभी से हमें अपने आप को अलग करना होगा। सुख सुविधाओं में लिप्त लोगों व चोरों को, अब बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अंग्रेजी सरकार के अंदर सुख सुविधाएं प्राप्त करे हैं और भारतीयों को ही अंदर से खोखला कर रहे हैं, तो ऐसे लोगों को ढूंढकर हमें अपने समाज से बाहर करना होगा। तो इस तरीके से इन सभी कमियों को जब तक हम दूर नहीं करेंगे, हम हम अपनी कमियों को सबसे पहले अपने अंदर से निकालें, तब कहीं जाकर हम भारत, क्या कहते हैं, अपने देश की उन्नति में सहयोग दे पाएंगे।
हम कुएं के मेढक, काठ के उल्लू, पिंजरे के गंगाराम ही क्यों बने रहे? हमें अपने समय का सदुपयोग या अवसरों का लाभ नहीं उठाया उठाया आदि, इन सभी दोषों को हमें अपने मूल में ही खोजना होगा, तभी भारत की उन्नति के मार्ग व प्रयास सफल होंगे। तो उन्होंने बोला कि हमें सिर्फ हम जहां रह रहे हैं हमें उतना ही नहीं देखना, हमें देखना है कि विश्व में क्या हो रहा है, हमें उससे कॉम्पिटिट करना है, हमें कंपटीशन उससे करना है। तो हमें ये सिर्फ नहीं है कि हम कुएं के मेढक बने रहें, अर्थात हम जहां रह रहे हैं उतने का देखें, अपने आसपास हम नहीं देख रहे। अपने सही समय का सही सदुपयोग कीजिए और अपने देश को आगे बढ़ाने में सहयोग दीजिए। प्रश्न संख्या नौ है, भारतेंदु जी के भाषण का मुख्य उद्देश्य क्या है? अब ये जो भाषण उनका उन्होंने हमारे सामने प्रस्तुत किया गया है, इसके माध्यम से वो हमें समझाना क्या चाह रहे हैं, किस उद्देश्य से इस भाषण को उन्होंने लिखा। भारतेंदु जी ने अपने भाषण में दो बातों को स्पष्ट किया है, एक अंग्रेजी शासन की निरंकुशता और दूसरी भारतीयों की आलसी प्रवृत्ति। दो चीजें उन्होंने बताई हैं कि जो अंग्रेजी सरकार हम पर शासन कर रही है वो पूरी तरीके से निरंकुश शासन। अब निरंकुश शासन का मतलब तो समझते होंगे जिसके ऊपर किसी का अंकुश नहीं है, जो अपने हिसाब से अपने फायदे के लिए शासन चलाती है, जिसके ऊपर शासन कर रही है उसको क्या फर्क पड़ रहा है उसे कुछ पता नहीं चलता। और दूसरा, भारतीयों ने इसे अपनी आदत बना ली है, इसके कारण उनकी आलसी प्रवृत्ति निकल के आती है। ये दो चीजें उन्होंने इस भाषण में साफ तौर से कही हैं। भाषणकर्ता ने अंग्रेजी शासन पर व्यंग्य किया। उन्होंने देशवासियों के आलसीपन, समय के अपव्यय, अपव्यय, अंधविश्वास पर अपना दृष्टिकोण प्रस्तुत किया। ये दो चीजें उन्होंने बताई। भारतीय अंग्रेजी शासन पर व्यंग्य किया है कि किस तरह से वो शासन प्रणाली चला रही है। दूसरा, हमारे जो देशवासी हैं वो किस तरीके से आलसी हैं, अपने समय को बर्बाद करते हैं, अंधविश्वासी हैं, इस पर अपने पॉइंट ऑफ व्यू को उन्होंने प्रस्तुत किया है। देश की बुराइयों को दूर करने की प्रेरणा दी। हमारे देश के अंदर जो धर्म को लेकर, जातियों को लेकर, हमारी सोच को लेकर, हमारे जो आलस को लेकर जितनी भी कमियां व्याप्त हैं, जितने भी दोष हैं, उनको दूर करने के लिए बोला है। ऋषियों की उन बातों को अपनाने पर जोर दिया है जो उपयोगी हैं। भाई पूरे पुराने समय में जो ऋषि मुनि हुआ करते थे उनकी जो बातें थी उन्हें एक्सेप्ट करने के लिए बोला है कि वो बहुत ही ज़्यादा प्रेरणादायक हैं, हमें उन्हें एक्सेप्ट करना चाहिए। उनके भाषण का यही उद्देश्य था। उन्होंने भारतीयों को प्रेरित किया कि वे संसार के अन्य देशों उनके समान ही भारत को आगे ले जाएं, यानी कि भारत के जैसे अन्य विश्व के अन्य देश जो आगे बढ़ रहे हैं उसी तरीके से हमें भारत को भी आगे ले जाना है। परिश्रमी, उत्साही, उद्यमी और स्वाभिमानी बनकर अपनी छवि को सुधारें, यानी कि हमें मेहनती बनना है, बहुत ही ज़्यादा उद्यम करना है और जो है जितना भी है उत्साह अपने अंदर बना के रखना है और इन्हीं सारी प्रवृत्तियों के साथ काम को करते हुए आगे बढ़ाकर अपने देश की उन्नति करनी है।
प्रश्न संख्या 10 है, भारतेंदु जी की दृष्टि में भारत की अवनति का क्या कारण है? उन्होंने हमारे देश जो इतना पिछड़ गया, भारत के विश्व के बाकी देश तो बहुत उन्नति कर रहे थे, लेकिन हमारा देश बहुत पिछड़ा हुआ था, तो इसके कुछ कारणों को उन्होंने उजागर किया अपने इस भाषण में। वो कारण क्या थे? भारतेंदु जी ने भारत की अवनति का मूल कारण आलस्य को माना, यानी कि यहाँ का व्यक्ति जो है वो आलसी हो गया है। हमें स्वयं सोचने, अपने मार्ग खोजने और उन्नति करने की इच्छा नहीं है। अब देखिए, इसका सबसे बड़ा कारण जानते हैं, 200 सालों तक अंग्रेजों ने हम पे राज किया, उन्होंने अपने हिसाब से काम कराया, व्यक्ति को अप, की सोच, उसकी कर्मठता को वो दबाते चले गए। तो नतीजा क्या हुआ, यहाँ का व्यक्ति कुछ काम करने के कहते हैं जब हमें काम करने की इजाज़त ही नहीं है, हमें कोई फ़ायदा ही नहीं है, तो आखिर हम काम करें क्यों? तो धीरे धीरे यहाँ के जो व्यक्ति थे वो क्या हो गए, आलसी बन गए, क्योंकि उन्हें काम करने की आज़ादी नहीं थी और उन्हों को दबाया जाता था और वही चीज़ उनकी प्रवृत्ति में आ गई। तो उन्होंने उन्होंने सीधे बोला कि हमें स्वयं सोचना है, अपनी उन्नति को मार्ग को खोजना है और आगे चलना है। हमें कोई प्रेरणा दे तभी हम काम करते हैं, है ये एक सबसे बड़ी कमी है, यानी कि जब तक हमें कोई पीछे से धक्का ना दे हम आगे बढ़ते नहीं हैं। देश में कुशल नेतृत्व का अभाव है। अब अब ब्रिटिश सरकार काम कर रही है तो, तो नेतृत्व अच्छा कर ही नहीं रही थी। हम विदेशी वस्तुओं पर अधिक निर्भर हैं, चारों तरफ विदेशी वस्तुएं थी। स्वयं प्रयत्न करके अपने देश में उनका उत्पादन करने का प्रयास नहीं करते। बाहर से जो चीज़ें हमें इजी रूप में मिल रही हैं हम उन्हीं को, लेकिन हम वो सारी चीज़ों का निर्माण भारत में कर सकते हैं, क्यों नहीं करते? हमारे अंदर आलस व्याप्त है। अतः देश का रुपया बाहर जा रहा है, यह मत मतांतर बहुत है। यानी कि जब हम विदेशी चीज़ों को परचेज करते हैं तो क्या होता है, उनका सामान हमारे यहाँ आया और हमारे देश की मुद्रा क्या है, बाहर चली जाती है। लेकिन अगर क्या होगा, हम देश में चीज़ों को बनाएंगे तो हमारे देश का पैसा देश के अंदर रहेगा, लोगों को काम मिलेगा। सबसे पहली बात है कि हमारे देश के लोगों को काम मिलेगा, और जब उनकी बनाई चीज़ों को हाँ का उपभोग उपभोग हम करेंगे तो हमारी जो करेंसी है वो हमारी हमारे देश में ही रहेगी, बाहर तो जाएगी नहीं। इस तरह हमारा देश ज़्यादा तेजी से उन्नति करेगा। जाति धर्म संप्रदाय के आधार पर द्वेष का भाव बढ़ रहा है। जाति धर्म के आधार पर जो हम लड़ रहे हैं ये भी हमारे देश के पिछड़ने का सबसे बड़ा कारण है। हम अपने धर्म को भूल गए हैं। गुलामी ही हमारी अवनति का एक कारण है, यानी कि जो हमें इतने सालों तक गुलाम रखा गया ये एक मूल में है हमारे जो है पिछड़ने का सबसे बड़ा कारण। इसी कारण भारत की अवनति हो रही है। जनसंख्या पर नियंत्रण नहीं है, रूढ़ियों ने भारत को ग्रास कर रखा है और हमारी उन्नति में बाधक है। अब हमारी जनसंख्या बहुत तेजी से बढ़ती जा रही थी, उस पर कोई कंट्रोल नहीं था, उस समय कोई नियम नहीं था, लोग इस बारे में सोचते नहीं थे, आलसी थे, तो इस वजह से एक ये अवनति का कारण बना। हमारी गुलामी हमारी अवनति का कारण बनी। हमारे धर्म में जो रूढ़ियाँ और परंपराएं जो समय कालांतर उभरती आई, ये हमारी अवनति का बहुत बड़ा कारण बनी। तो ये सारे जो कारण हैं वो हमारी अवनति के रहे। प्रश्न संख्या 11 है, भाइयों अब तो नींद से चौंको, अपने देश की सब प्रकार उन्नति करें। भारतेंदु जी ने हिंदुओं को क्या संदेश दिया है? अब उन्होंने हमारे देश की उन्नति के लिए हिंदुओं से क्या आग्रह किया है, ये चीज़ उन्होंने बताई। भारतेंदु जी ने अपने भाषण में मुसलमानों के साथ साथ हिंदुओं से भी अपेक्षाएं की। उन्होंने सिर्फ ये आ, मुसलमानों को ही जो है वो बहुत सारी अपेक्षाएं नहीं करी कि आपको ऐसे करना है ऐसा करना, उन्होंने हिंदुओं से भी अपेक्षाएं की हैं कि आप अपने देश की उन्नति के लिए क्या कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि हिंदू मत मतांतर का आग्रह छोड़ दें, यानी कि हमारा मत ये है या हमारा धर्म ये है, ये सभी अंतरों को उन्हें छोड़ देना चाहिए। यह सोचे कि हिंदुस्तान में रह रहा चाहे वह किसी भी रंग जाति धर्म का क्यों ना हो, हिंदू हो, हिंदू है और उसके साथ हिंदुओं का सा ही व्यवहार करें। हमारे देश में बाहर से बहुत सारे लोग और धर्म जातियां आके बसी, हमने एक्सेप्ट किया, लेकिन हम उनको अपना सा नहीं समझते रहे। तो वही आग्रह उन्होंने किया कि भारत भूमि पे रह रहा व्यक्ति चाहे उसकी जाति कोई भी हो, उसका रंग भी कोई भी हो, बस आपको ये मानना है कि अगर वो भारत में रह रहा है, हिंदुस्तान में रह रहा है, तो वो हिंदू है और उसे अपना भाई समझ कर रखिए। अब आपस में एक दूसरे का हाथ पकड़ो और आगे बढ़ो, कारीगरी सीखो जिससे देश का रुपया देश में ही रहे। उन्होंने कहा कि बाहर से बहुत सारा अगर लोग आए हैं तो अपने साथ बहुत सारा हुनर लेकर आए, हमें उन लोगों का हाथ पकड़ कर रहना है, उनसे बहुत सारे हुनर को सीखना है और उस हुनर से अपने देश को फायदा पहुंचाना है ताकि देश का रुपया देश में ही रहे। विदेश में कोई वस्तु मत मांगो, विदेश से मत मंगाओ और ना उनका उपभोग करो, यानी कि उन्होंने विदेशी वस्तुओं के उपभोग के लिए मना किया है। अब अपने को संभालो, विदेश आगे बढ़ रहे हैं, तुम पीछे क्यों हट रहे हो? सब प्रकार से उन्नति करो, इसी में तुम्हारी भलाई है। विदेशी वस्तु और विदेशी भाषा का त्याग करो। तो भारती जी ने सीधे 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 हमको बताया कि सारे देश उन्नति कर रहे हैं, हम पीछे क्यों हैं? तो उन उन जो हमारे पीछे होने का जो कारण है वो स्पष्ट किया, हमें समझाया कि हमें किस तरीके, हम आपसी मतभेद करते रहेंगे तो हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे, तो उस मतभेद को हमें सबसे पहले रोकना है और आगे बढ़ने का प्रयास करना है। फिर उन्होंने आगे क्या बोला कि विदेशी भाषा, विदेशी वस्तुओं, इन सभी का त्याग करो, अपना स्वदेशी अपनाओ, स्वदेशी निर्माण करो, स्वदेशी भाषा को अपनाओ। तो इस तरीके से जब हम अपनी ही चीज़ पर गर्व करेंगे तो हम ज़्यादा तेजी से उन्नति करेंगे।
हम नहीं समझते कि इनको लाज भी क्यों नहीं आती। लेखक ने भारतीयों के लिए ऐसा क्यों कहा? जो भारतीय लोग हैं उनके लिए ये शब्द क्यों बोल रहे हैं, हम नहीं समझते कि इनको लाज भी क्यों नहीं आती, ये चीज क्यों बोली गई है। भारतेंदु जी ने बताया कि भारतीय आलसी और अकर्मठ हैं। यानी अब देखिए हमने क्या बताया था, इन सभी का सबसे मूल कारण रहा हम इतने सालों 200 साल तक हम गुलाम रहे, तो इस गुलामी ने हमको आलसी और जो है वो अकर्मठ्य बना दिया। अकर्मठ का मतलब समझते हैं ना कि लोग अपने काम नहीं करते और बैठे-बैठे खाना चाहते, तो वही चीज। इन्हें काम करने की लगन नहीं है। यदि कर्म करने की इच्छा हो तो साधनों के अभाव में भी बहुत कुछ किया जा सकता है। उन्होंने बोला कि अगर आपके पास साधन नहीं है, मान लीजिए काम करना, आपके काम करने की इच्छा है मगर साधन नहीं है, तो अगर इच्छा है तो भी हम बहुत सारे कामों को साध सकते हैं। हमारे पूर्वजों के पास कोई साधन नहीं थे, वे जंगल में पत्तों और मिट्टी की कुटिया में रहते थे। साधनों के अभाव में भी उन्होंने कुटिया में बैठकर बांस की नलियों से तारा, ग्रह आदि बेध कर उनकी गति की जानकारी दी थी, जिस गति को विलायत के 16 लाख से बनी दूरबीन भी नहीं नाप पाती। तो इन्होंने उदाहरण दिया कि हमारे जो पूर्वज थे वो पत्ते पहनते थे और गांव में मिट्टी की कुटिया में रहते थे, मगर तब भी उन्होंने बांस की बनी नली से जो है बाहर दूरी नक्षत्रों को देख लिया और उनकी सही गणना कर ली, जो आज की विदेश में लाखों की बनी दूरबीन भी सही गणनाएं नहीं कर पाती, हमारे पूर्वजों ने उसकी गणना करी। तो उन्होंने एक ही उदाहरण दिया कि उनके पास साधन नहीं, उनके पास दूरबीन नहीं थी, उन्होंने बांस से जो है बनाई थी, तब भी जो है उन्होंने एकदम सटीक गणनाएं करी, सारे ग्रहों सारी चीज़ों के बारे में, स्थिति तिथियों के बारे में हमें सटीक चीज़ें बताई। लेकिन आज की जो इतनी महंगी महंगी दूरबीनें हैं, इतनी बढ़िया टेक्नोलॉजी है, वो भी सही चीज़ों की गणना नहीं कर पाते। आज जब साधन और सुविधाएं अधिक हैं और आसानी से उपलब्ध हैं, फिर भी हम काम नहीं करते, उत्पादन नहीं करते, क्योंकि हमें लगन नहीं है। इसीलिए भारतेंदु जी ने कहा है कि इन्हें अपनी स्थिति को देखकर लाज भी नहीं आती। तो यहाँ पर उन्होंने क्या चीज़ बताई, किस तरीके से कि भाई आप उस समय जब साधन नहीं था तब हमने इतना कर लिया, आज तो हमारे पास तो ना जाने कितने साधन हैं, और तब भी जो है हम आज सब कुछ जो है छोड़कर आलसी बने बैठे हैं और काम को नहीं करते हैं। प्रश्न संख्या तेरह है, लड़के लड़कियों के संबंध में भारतेंदु जी के क्या विचार है। देखिए, भारत की उन्नति को लेकर उन्होंने इस भाषण को दिया तो हमारा जो युवा वर्ग है उसकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी बनती है। अब युवा वर्ग के ऊपर ये जिम्मेदारी सबसे ज़्यादा क्यों सौंपी जाती है? क्योंकि वो सबसे ज़्यादा उत्साहित जो है वो वर्ग है, इसलिए उनके ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी सबसे ज़्यादा होती है। तो युवा वर्ग में लड़के लड़कियां दोनों आते हैं, तो उनके लिए उन्होंने क्या विचार थे। भारतेंदु जी ने मेले में जनसमूह को संबोधित करके कहा कि बाल विवाह मत करो, यानी कि छोटे-छोटे बच्चे जो आपस में विवाह करते हैं या कोई एक बड़ा वयस्क व्यक्ति जो है बच्ची से विवाह कर लेता है, तो इस तरह के विवाह मत करो, इससे उनका बल और वीर्य क्षीण होगा। कहने का मतलब है उनकी ताकत जो है वो कमज़ोर पड़ेगी, क्योंकि जब बच्चों में विवाह होता है तो किसी भी समाज को हेल्दी जो है वो बच्चे नहीं मिल पाते, आगे की जो पीढ़ी है वो कमज़ोर हो जाएगी। उन्हें पढ़ने दीजिए और परिवार के भरण पोषण की चिंता से मुक्त रखिए। यानी कि अब देखिए छोटे बच्चों का जब विवाह हो जाता है तो जब वो समझदार होते हैं, उनकी पढ़ाई लिखाई पे एक तो ध्यान नहीं होता, और जैसे ही थोड़ा समझदार हुए वो परिवार उनका बढ़ने लगता है, क्योंकि छोटेपन में विवाह हो गया तो बच्चे भी जल्दी होंगे, बच्चे जल्दी होंगे तो भाई उनकी पढ़ाई लिखाई खान पान की जिम्मेदारी जो है घर के पुरुष पे और स्त्रियों पे आ जाती है भाई, ये सारी चीज़ें। तो इस तरीके से हम क्या है, हम सही से डेवलप, छोटे बच्चों को डेवलप होने का मौका ही नहीं देते। छोटे में विवाह कर दिया, पढ़े लिखे नहीं, वो, वो अपनी मुसीबतों में फंस के रह गए, उन्होंने कोई ऐसा काम नहीं करा जिससे देश की उन्नति हो। बाल विवाह का विरोध कीजिए, लड़कियों को भी पढ़ाइए, किंतु आजकल की तरह की पढ़ाई मत पढ़ाइए, उन्हें देश और कुल धर्म की शिक्षा दीजिए, पति भक्ति की शिक्षा दीजिए। यानी कि उन्होंने क्या बताया, लड़कियों को पढ़ाइए। आजकल की की तरह पढ़ाई का तात्पर्य यहाँ नहीं था कि सिर्फ किताबी बातें दीजिए, उन्हें किताबी बातें तो सीखनी है ही, पढ़ाई करनी है, लेकिन साथ में व्यवहारिक चीज़ें भी सीखनी है, जिसमें उन्होंने बताया कि देश और कुल धर्म की शिक्षा दीजिए, हमारा देश किस तरह प्रगति कर सकता है, कुल में क्या धर्म चलता है, कैसे उसकी प्रगति हम कर सकते हैं, कैसे उस धर्म को बचाए रख सकते हैं। साथ ही उन्होंने बताया पति भक्ति की, या आप ये वेस्टर्न कल्चर बहुत तेजी से उस दौरान हमारे यहाँ देश में पनप रहा था कि वहाँ पर जैसे वेस्टर्न में होता है कि कितनी जल्दी जल्दी तलाक होते हैं, एक को छोड़ के दूसरे से शादी हो जाती है, तो ये कल्चर जो है हमारे देश में भी आ रहा था। अपने पति के साथ साथ और कई लोगों से भी संबंध हो रहे थे। तो उन्होंने बताया कि पति की भक्ति, कि जब आपकी लड़की के वयस्क होने पढ़ने के बाद जब शादी हो तो वो अपने ही पति को सब कुछ माने, ना कि वो इधर उधर भी दिखे। तो इस तरह की व्यवहारिक शिक्षा पर भी ध्यान देना है। प्रश्न संख्या चौदह है, भारतेंदु जी ने देश हित के लिए युवकों को क्या प्रेरणा दी है? अब हमारा देश आगे प्रगति करना चाहता है तो उसके लिए वो नव युवकों को क्या प्रेरणा दे रहे हैं?
भारतेंदु जी ने कहा, देश हित के लिए अपने को होम कर दो और कमर कसकर खड़े हो जाओ। तो यहाँ होम कर देने का तात्पर्य ये है कि भाई आप युवा वर्ग हैं, तो इसके लिए आपके अंदर बहुत हिम्मत है, बहुत ताकत है, और वो अपनी पूरी हिम्मत और पूरी ताकत लेकर देश की प्रगति के लिए कार्य करिए। अपमान और मान की चिंता मत करो। हम बोलते हैं ना कि नहीं यार ये काम करेंगे तो यार ये बड़ा नीचे नहीं, हम ये नहीं करेंगे। तो आप अगर अपनी देश के लिए काम कर रहे हो तो ये मान अपमान छोड़ दो कहीं पर भी। अपने दोषों को जानो, उन्हें दूर करने का प्रयत्न करो। जो धुएं और सुख की आड़ लेकर देश की उन्नति में बाधक बन रहे हैं उन्हें मार्ग से हटाओ। यानी कि जो लोग ये देख रहे हैं कि धुआं, धुआं का मतलब क्या होता है, जहां हमारी रूढ़ियां परंपराएं आ रही हैं, जहां हम सुख सुविधा के फेर में फंस रहे हैं और अपने कर्म को भूल रहे हैं, इन सारी रूढ़ियों यानी इन सारे हडल्स को अपने पास से हटा दो और आ, क्या कहते हैं, आगे बढ़ो। उन्हें दंड दो और देश हित के लिए कार्य करने को प्रेरित करो। जो कोई भी गलत है उसको दंड दो और आगे बढ़ो। जो बातें उन्नति पथ में बाधक है उन्हें हटाओ। जब तक देश हित के लिए, उन्नति के लिए कुर्बानी नहीं होगी और देशद्रोहियों को दंडित नहीं करेंगे तब तक उन्नति नहीं होगी। इस उद्बोधन में से उन्होंने नवयुवकों को प्रेरित किया। उन्होंने नवयुवकों को से ये बोला कि आपकी उन्नति के मार्ग में जितनी बाधाएं आ रही हैं, अर्थात आप देश की उन्नति के लिए कार्यरत हो और देश की उन्नति के लिए जितनी भी चीजें बाधक हैं आपको अपने रास्ते से उन सारी चीजों को हटाना है। अगर कोई ऐसा है जो नहीं हट रहा है या बहुत ज्यादा प्रताड़ित कर रहा है तो उसको दंड दीजिए, मगर अपने रास्ते से हटाइए। अपने आप को आगे बढ़ाइए, देश को आगे बढ़ाइए और उसकी उन्नति के लिए कार्य करिए। प्रश्न संख्या पंद्रह है, फिर कब राज जनकपुर आई है, इस पंक्ति में भारतेंदु जी ने किस संदर्भ में कही है? अब ये चीज, अब जनकपुर तो आप जानते हैं ना, जानकी जी का पुर यानी कि सीता जी के लिए, तो अब फिर से वो जनकपुर कब आएगा, ये बात भारतेंदु जी ने किस आश्रम में और कैसे कही है, ये आपको बताना है। भारतेंदु जी ने अपने भाषण में लोगों से कहा कि इस समय उन्नति का शुभ अवसर है, इसे हाथ से मत जाने दो। यानी कि देखिए, जो एक प्रगति होती है वो अगर सही समय पर करी जाए, सही काम सही समय पे किया जाए तो हम ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं, वनस्पत वो समय निकल जाए और तब हम करें तो कोई मतलब नहीं रहता है, ठीक है ना। जैसे आपके पास अभी समय क्या है, आपको पढ़ना है तो पढ़ने का एकदम सही समय है, आप पढ़ लो, ठीक है। और अगर आप अब आपका मान लो अब जब आपके एग्जाम्स आएंगे आप तब जनवरी में या फेब में पढ़ना शुरू करोगे तो इतना सारा सिलेबस आप एक साथ कंप्लीट तो कर नहीं सकते हो, तो फिर उसके बाद आप क्या करोगे, फिर आपके पास कोई चारा ही नहीं है, है ना। तो मतलब सही समय पर सही काम करो। उन्होंने सीधे सीधे क्या बोला कि ये अभी उन्नति का सही, सही अवसर है और इसे हमें हाथ से नहीं जाने देना है और हमें अपने अंदर वो जोश भरना है और उन्नति आगे करनी है।
राजा महाराजाओं में कोई आशा मत करो, यानी कि राजा हमारी हेल्प करेंगे या कुछ करेंगे, उनसे आशा करने की जरूरत नहीं। वे आलसी और विलासी हैं और स्वार्थी हैं। राजाओं की जिंदगी क्या होती है, वो मेहनती नहीं होते हैं, वो स्वार्थी होते हैं, अपने हित के लिए काम करते हैं, आलसी होते हैं और साथ ही साथ विलासित होते हैं, यानी कि जो उनको सुख सुविधाएं प्राप्त हो रही हैं वो उससे बिल्कुल अलग नहीं होना चाहते हैं। पंडितों के चक्कर में भी मत पड़ो, आलस छोड़कर और कमर कसकर खड़े हो जाओ। पंडित यानी कि ब्राह्मण वर्ग जो है आपको तरह तरह से रोकने की कोशिश करेगा कि नहीं ऐसा नहीं करो, ऐसा हमारे शास्त्रों में नहीं लिखा है, वैसा नहीं करो, ऐसा ऐसा, तो तुम्हें उनके चक्कर में भी नहीं फंसना है। सीधे आलस छोड़ो, कमर कसो और खड़े हो जाओ, अर्थात सब कुछ छोड़ दो और अपने काम पर लग जाओ। उन्नति की इतनी सुविधाएं पाकर भी नहीं सुधरे तो फिर कब सुधरोगे। जो बातें तुम्हारे मार्ग में कंटक हों उन्हें छोड़ो, वो चाहे कितना भी अपमान सहन करना पड़े। इसी संदर्भ में भारतेंदु जी ने उपर्युक्त पंक्ति कही है। तो उन्होंने क्या बोला है कि तुम्हारे रास्ते में जितने भी कंटक अर्थात कांटे आए उन्हें छोड़ो, चाहे कितना भी अपमान सहन करना पड़े। अगर तुम्हें अपना काम करने के लिए कितना भी अपमान सहन करना पड़े, क्योंकि तुम्हें पता है कि अगर हम ये काम करेंगे तो हमें आगे चलकर फायदा होगा, तो जाहिर सी बात है राजा महाराजा हो, पंडित हो, वो तुम्हें हर तरीके से रोकने की कोशिश करेंगे। तुम नहीं रुकोगे तो तुम्हें अपमानित करेंगे, समाज द्वारा अपमानित किया जाएगा, तो तुम्हें रुकना नहीं है, तुम्हें आगे बढ़ते रहना। तो इसी संबंध संदर्भ में भारतेंदु जी ने उपयुक्त पंक्ति कही है, फिर कब राज जनकपुर आई। अर्थात कहने का मतलब क्या हुआ, फिर कब राज जनकपुर आई। जनकपुर का मतलब तो आप समझ गए ना कि जहां पर जो है जनक, राजा जनक का राज्य हो। तो यहाँ पर उन्होंने बोला कि आज तुम्हारे, तुम अगर तुम चाहते हो कि तुम्हें जनकपुर जैसा राज्य प्राप्त हो, जहां सब संपन्नता सब कुछ थी, तो तुमको वो प्राप्त करने के लिए इस तरीके से मेहनत करनी पड़ेगी। प्रश्न संख्या 16 है, किसी देश में भी में भी सभी पेट भरे हुए नहीं होते। भारतेंदु जी ने यह बात किस प्रसंग में कही है, स्पष्ट कीजिए। किसी भी देश में सभी पेट भरे हुए नहीं रहते। कहने का तात्पर्य है कि चाहे जितना संपन्न राज्य हो, जितना सब कुछ हो, हर व्यक्ति संतुष्ट हो जाए, हर व्यक्ति खुश हो, ऐसा नहीं हो सकता। राजा चाहे जितना अच्छा हो, जितना प्रजा के लिए काम करे, सब कुछ करे, कोई ना कोई उसके विपक्ष में या विरोधी में बोलने के लिए खड़ा हो जाएगा, ठीक है ना। तो वही क्या, देश में अनेक व्यक्तियों का कहना था कि उन्हें पेट भरने के काम की से फुर्सत नहीं मिलती, वे भला उन्नति आदि की बातें कैसे सोचे। इस पर भारतेंदु जी ने कहा कि संसार में कोई देश ऐसा नहीं जहां सभी लोगों के पेट भरे हों। मतलब समझिए, देखिए क्या है, देश में अनेक व्यक्ति, अब यहाँ पर क्या बोला गया कि आप सभी आलसी हो, आप लोग काम नहीं करते, तो सब लोगों ने बोला कि भाई हमें अपने काम से ही फुर्सत नहीं मिलती। कहने का तात्पर्य, हमें जो रोजमर्रा की, जैसे उन्होंने एक उदाहरण दिया था ना कि इंग्लैंड में जो है क्या होता है अमेरिका में कि लोग जो गाड़ी वान, कोच वान या ड्राइवर जो भी होते हैं, वो लोगों को पहुंचाने के बाद जो उनके पास समय मिलता है वो खोलकर अखबार पढ़ते हैं, यानी कि वो अपने ज्ञान को बढ़ाते हैं और देखते हैं कि वो कैसे काम कर सकते हैं ताकि देश में उन्नति हो सके। ये उदाहरण उन्होंने दिया। तो वही चीज़ उन्होंने बोला कि बहुत सारे लोगों ने ये बोला कि भाई हम अपना पेट भरने में ही इतना बिजी रहते हैं कि हमें फुर्सत नहीं मिलती। अब देखिए, जैसे मैंने अभी उदाहरण बोला था ना कि राजा चाहे जितना भी अच्छा हो, कोई ना कोई विपक्ष में खड़ा हो जाता है। तो भारतेंदु जी ने जितना अच्छा उन्होंने समय का सदुपयोग करने के लिए बात बोली ना, उसके विपक्ष में चार लोग खड़े हो गए कि भाई हमें फुर्सत नहीं है। तब उन्होंने ये चीज बोली कि भाई वे भला उन्नति आदि की बातें कैसे सोचें, इस पर भाई संसार में कोई भी देश ऐसा नहीं मिलेगा जहां सभी के पेट भरे हों। अर्थात आप अपने पेट भरने के काम में चाहे जितना व्यस्त हो, कुछ भी हो, कुछ समय तो अपने लिए निकालते हो। ऐसा तो नहीं है, मान लो जैसे अब है कोई मजदूर है, ठीक है, अब किसी साइट पे, किसी बिल्डिंग पे अगर काम कर रहा है तो अब आप ये देखो वो ईंटें नीचे से उठाकर ऊपर तक लेके जा रहा है, ठीक है। अब हम आपके सामने एक एग्जाम्पल रख रहे हैं, वो नीचे से ईंटें उठाकर ऊपर तक लेके जा रहा है, धीरे धीरे जा रहा है। जब वो वहाँ ईंटें रख देता है तो उसकी सांस स्टेबल नहीं होती, तो वो वहाँ दो सेकंड के लिए बैठता है, अपनी सांस को स्टेबल करता है, फिर नीचे आता है, फिर ईंटें लेता है, फिर जाता है। ये काम करने के बाद लंच में उसको कुछ टाइम मिलता है, एक से डेढ़ घंटा दो घंटा का समय उसको लंच का टाइम मिलता है। लंच करने में इतना टाइम तो लगता नहीं, वो क्या करता है, वो लंच करने के बाद वो सो जाता है। तो भाई तुमको रेस्ट करना है तो उस दौरान तुम सो क्यों रहे हो? तुम्हें बैठे रहना है, अपनी सांस को स्टेबल करना है, अपने आप को रिलैक्स करना है, तो उस दौरान भी तुम ऐसा कोई काम करो जहां तुम्हारा फिजिकल लेबर नहीं हो, ठीक है। अब जैसे जो लोग आ, क्या कहते हैं फिजिकली लेबर करते हैं, उनको बोला गया कि आप अपने ब्रेक के दौरान मेंटली वर्क करो, और जो मेंटली वर्क करते हैं उनको बोला गया अपनी ब्रेक के दौरान फिजिकली वर्क करो। तो वही चीज़ उन्होंने बोला कि कोई ऐसा नहीं है, इंग्लैंड में आज निरंतर उन्नति कर रहा है, कभी वहां भी लोग पेट भरने के लिए चिंतित रहते थे, उन लोगों ने अपने पेट भरने के साथ साथ उन्नति के मार्ग में आने वाली बाधाओं को भी हटाया, यानी कि वो काम कर रहे थे। अब मान लीजिए आप ये तो नहीं चाहोगे, जैसे मान लो आप मजदूर हो तो आप ये तो नहीं चाहोगे कि हम सारी लाइफ ये ईंटें ही ढोते रहें। आप ये नहीं चाहोगे कि कभी जो व्यक्ति मजदूर है वो अपनी उन्नति कैसे सोचेगा, वो सोचेगा मैं आगे मेसन बन जाऊं, मेसन बन जाऊं, तो वो मेसन के काम पे भी ध्यान देगा, अर्थात जिस दौरान उसको ब्रेक पड़ा है उस दौरान वो मेसन के काम को समझने की कोशिश करेगा। कहने का तात्पर्य ये नहीं कि हम उस दौरान देश की उन्नति के लिए सोचें, हम अगर अपनी उन्नति करते हैं तो देश की उन्नति स्वतः ही हो जाती है, अपने आप हो जाती है। यानी कि जो दौरान आपको थोड़ा खाली समय मिल रहा है उस समय आप अपनी पदोन्नति के बारे में, ऐसे कार्य के बारे में सोचो जिससे आप आगे बढ़ सको। तो सीधे सीधे उन्होंने बोला यहाँ पर कि कोई ऐसा देश नहीं जहाँ सभी के पेट भरे हों, अर्थात कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति है जो अपोजिशन में हमेशा आपके खड़ा ही रहेगा, मगर आपको उसको दरकिनार करके अपनी उन्नति के लिए आगे बढ़ते रहना है। इंग्लैंड में भी किसान, खेत मजदूर, गाड़ीवान मजदूर और कोचवान आदि हैं, परंतु वे लोग अपना धंधा करने के साथ साथ कुछ नया काम या वस्तु बनाने के बारे में भी सोचते रहते हैं। इसी कारण इंग्लैंड निरंतर उन्नति कर रहा है। यानी कि उनका जो काम है वो तो वो कर ही रहे हैं। जैसे मान लीजिए कोई ड्राइवर है, वो अब उसका काम क्या है, साहब को घर से लेके लेके ऑफिस छोड़ना, उसने वो कर लिया, ऑफिस छोड़ दिया। अब ऑफिस तो से साहब निकलेंगे शाम को पाँच बजे और तुमने नौ बजे छोड़ दिया। अब उतने बीच का जो टाइम है तुम उस जगह ऑफिस से तो हट नहीं सकते हो, लेकिन उस दौरान तुम कुछ चीज़ें सीख सकते हो। अब वो चीज़ें आप देखिए आजकल तो ऑनलाइन फैसिलिटीज़ हैं, वो बहुत सारी चीज़ें सीख सकता है उस टाइम के दौरान। उस दौरान वो सो जाए, इधर उधर गप्पे मारे, उससे अच्छा है कुछ क्रिएटिव करे जिससे वो आगे सीख सके, नई पढ़ाई कर सकता है, कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्सेज कर सकता है, बहुत ऐसे ऑप्शंस हैं, है ना। प्रश्न संख्या सत्रह है, उन्नति की घुड़दौड़ में भारतेंदु जी ने भारतीयों की क्या स्थिति बताई है? उन्नति की घुड़दौड़ यानी कि इस घुड़दौड़ में कौन है, सभी देश आगे की दौड़ रहे थे, लेकिन भारत की क्या स्थिति थी? भारत तो रेंग रहा था। भारतेंदु जी ने भाषण में कहा कि अंग्रेजी विद्या की और जगत की उन्नति के कारण लाखों पुस्तकें और हजारों यंत्र आज प्राप्त हैं और विकसित देश उनका उपयोग करके उन्नति की घुड़दौड़ में आगे निकलने जा रहा है। यानी कि जो आजकल हमारे पास साधन उपलब्ध हैं, सभी देश उनका इस्तेमाल करके उन्नति की दौड़ में आगे निकल रहा है। साधनों के होते हुए भी आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, यह ईश्वर का कोप ही है। भारतेंदु जी को दुख है कि यदि हम अब भी नहीं जागे और आगे बढ़ने का प्रयास नहीं किया तो हम कभी आगे नहीं बढ़ सकेंगे। तो उन्होंने बोला कि बाकी जितने विकसित देश हैं वो इन सभी पुस्तकें और हजारों यंत्रों का इस्तेमाल करके अपनी उन्नति, अपने देश की उन्नति और अपनी उन्नति की दौड़ में आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और बहुत कुछ उन्हें प्राप्त हो रहा है। लेकिन हम क्या हैं, हमें साधन उपलब्ध हैं, सब कुछ है, लेकिन तब भी जो है वो हम आलस दिखा रहे हैं। अर्थात हम ये कह रहे हैं कि भाई हम हम अगर इतनी तेज काम करेंगे तो ईश्वर का कोप पड़ेगा, हमारे शास्त्रों में ये कहा गया। मतलब हमें पीछे खींचने वाली जितनी चीजें हैं हम उन्हें अपने ऊपर हावी होने दे रहे हैं। तो उन्होंने बोला कि हमें बहुत दुख है कि अगर आज के समय में हमने अपनी प्रगति और उन्नति के बारे में नहीं सोचा तो आने वाला वो समय दूर नहीं है कि जब हम सबसे ज़्यादा पिछड़े हुए देशों में माने जाएंगे।
प्रश्न संख्या 18 है, हिंदुस्तानी लोगों को कोई चलाने वाला हो यह क्या नहीं कर सकते? भारतेंदु जी का आश्रय स्पष्ट कीजिए। यानी कि उन्होंने बोला कि हिंदुस्तानी लोगों को हमेशा एक प्रेरणा प्रदान करने वाला, उनको इंकरेज करने वाला कोई ना कोई व्यक्ति होना चाहिए। अगर वो ऐसा व्यक्ति होगा तो वो हमेशा आगे बढ़ते रहेंगे। भारतेंदु जी ने भारतीयों की मनोवृत्ति पर व्यंग किया है, यानी कि ये जो भारतीय होते हैं इन्हें हमेशा किसी ना किसी के सपोर्ट की जरूरत होती है। यहाँ के आदमी आलसी और निकम्मे स्वभाव वाले हैं, इनमें स्वयं कुछ नया करने का उत्साह नहीं है। ऐसा नहीं है कि इनमें शक्ति नहीं है, ये हनुमान जैसी असीम शक्ति रखते हैं, किंतु उस शक्ति का अनुभव कराने वाले नेतृत्व की आवश्यकता है। कुशल नेतृत्व पाकर ये बड़े और कठिन से कठिन कार्य कर सकते हैं, ये स्वयं मार्ग नहीं खोज सकते। कहने का तात्पर्य है कि यहाँ के लोग जो हैं वो अपने आप आगे बढ़ने की नहीं सोचते, वो ऐसे व्यक्ति का इंतजार करते रहते हैं जो इनके अंदर की जितनी खूबियां हैं उनको निकालकर वो इनके सामने रखें और आगे बढ़ें। तो उनका कहने का सीधे तात्पर्य क्या है, ये बैठे रहेंगे, इंतजार करते रहेंगे उस नेतृत्व का कि वो आकर उनको प्रोत्साहित करे, उनके अंदर उत्साह भरे और तब ये आगे बढ़े। वो अपने आप नहीं सोचते कि नहीं हम ऐसा कर सकते हैं। तो मतलब इनको इंकरेज करने वाला कोई ना कोई एक व्यक्ति चाहिए। भारतेंदु जी ने भारतीयों की निष्क्रियता को रेल के डिब्बे का उदाहरण देकर स्पष्ट किया है। रेल के डिब्बे इंजन के बिना गतिशील नहीं होते, इसी प्रकार यहाँ के आदमी भी अपने आप उन्नति नहीं कर सकते, इन्हें कोई मार्ग दिखाएं तो ये चल सकते हैं। अब यहाँ पे भी देखिए उन्होंने दृष्टांत शैली हमको बता दी सीधे सीधे इस भाषण में। कैसे बताया, उन्होंने बताया कि आपने कभी रेलगाड़ी देखी है? रेलगाड़ी में सबसे आगे इंजन लगा होता है, उसके पीछे डिब्बे हैं। जब तक रेलगाड़ी इंजन उन्हें खींचेगा नहीं तब तक ये डिब्बे आगे नहीं बढ़ते। उसी तरीके से भारतीय हैं, यानी कि भारतीयों को एक ऐसा नेतृत्व करने वाला व्यक्ति चाहिए जो उन्हें धक्का देकर आगे ले जाए तो ये सब आगे चल देंगे। लेकिन अगर वो ऐसा अगर नहीं होगा तो वो अपनी जगह रुके रहेंगे। यानी कि रेल के डिब्बे को उन्होंने भारतीय लोगों के द्वारा स्पष्ट करने की कोशिश करी है। प्रश्न संख्या 19 है, क्या भारतेंदु जी का भाषण तत्कालीन परिस्थितियों में ही नहीं अपितु आज भी परिस्थितियों में उचित जान पड़ता है? कारण लिखिए। सही बात है, आज भी ऐसे बहुत से लोग हैं जो आलसी हैं, अपने काम को सही ढंग से नहीं करते। तो उन्होंने जब उस समय लोगों को जागृत करने और आलस छोड़ने का काम कहा तो आज भी ये भाषण हमें नहीं लगता कि महत्व नहीं रखता, आज भी महत्व रखता है। तत्कालीन समाज में भारतेंदु जी के भाषण का अपना महत्व था। उस समय भारत पर ब्रिटिश शासन था। राजे महाराजाएं अपने स्वार्थ को पूरा करने के लिए ब्रिटिश लोगों की ही जी हुजूरी करते थे। आम लोगों आम लोग भी हाथ पर हाथ रखे बैठे रहते थे।
उन लोगों में भी उन्नति करने का साहस नहीं था। यानी कि उस समय के लोगों को प्रोत्साहित करना ज़रूरी था, क्योंकि वो लोग जहां ब्रिटिश सरकार की गुलामी में थे वही राजा महाराजाओं की गुलामी में भी थे, तो वो अपने आप कुछ करने की सोचते ही नहीं थे। वे लोग राजाओं तथा ब्राह्मणों का मुंह देखते थे कि भाई ये हमें कुछ करेंगे तब हम आगे बढ़ेंगे। छोटा काम करने में शर्म अनुभव करते थे और नौकरी उन लोगों को मिलती नहीं थी। यानी कि भाई नौकरी तो कैसे होगी, सरकार द्वारा प्राप्त होगी, और सरकार जो है वो अपने ही चाटुकारिताओं को ही नौकरी देती थी, आम जनता को नहीं देती थी। तो क्या होता था, नौकरी उनको मिलती नहीं, और काम अगर कोई उनसे बोले कि छोटा सा काम कर लो, घास काट लो, तो उन्हें लगता था छोटा काम है हम क्यों करें, तो इसलिए वो सब बेकार आलसी ही पड़े रहते थे। लोग विदेशी माल को श्रेष्ठ समझते थे, जिससे अपने देश का धन बाहर जाने लगा था। भारतेंदु जी ने अपने भाषण के माध्यम से लोगों को सचेत करने का प्रयत्न किया। उस समय की परिस्थितियों के अनुसार भारतेंदु जी ने जो चीजें देखी, लोगों को प्रोत्साहित किया कि आपको जो है अपनी स्वदेशी चीज़ों को अपनाना है, विदेशी चीज़ों को नहीं अपनाना, अपने धन को अपने यहाँ रखना है, किसी का इंतज़ार नहीं करना है, आपको सारा आलस छोड़ना है, अपनी उन्नति के लिए खुद कार्यरत रहना है। ये सारी चीज़ें उन्होंने भारतीयों को प्रेरित करने के लिए अपने भाषणों में बोली। उस समय ये कहा जाता था कि हिंदू हिंदुस्तान गुलाम है, इसलिए कुछ नहीं किया जा सकता, लेकिन आज हिंदुस्तान आज़ाद है, फिर भी देश के नवयुवक कुछ करना नहीं चाहते। आवाज़ देख लीजिए, आजकल बहुत सारे नवयुवक सड़क किनारे आपको बैठे मिल जाएंगे, वो नहीं करना चाहते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि उनके अंदर भी आलस है, उन उनमें पहले के नवयुवकों की तरह ही आलस से भरा हुआ है। छोटा काम या अपना रोजगार करने में शर्म का अनुभव करते हैं, नौकरी की प्रतीक्षा में खाली बैठकर गप्पे लगाते हैं। देश को चलाने वाली सरकार भी अपना स्वार्थ पूरा करने में लगी हुई है। बड़े बड़े सरकारी अधिकारी, नेता लोग भी लोगों की जी हुजूरी करने में लगे हुए हैं। मतलब क्या है कि आज देश आजाद होने के बाद भी उन सारी चीजों का स्वरूप बदला तो है, लेकिन पूरा नहीं बदला। नवयुवक वैसे ही बेकार बैठे हैं, छोटा काम करते नहीं, अपना रोजगार शुरू करते नहीं, नौकरी के इंतजार में बैठे रहते हैं कि हाँ नौकरियां आएंगी तब हमें प्राप्त होंगी, गप्पे मारते हैं, अपने समय को बर्बाद करते हैं। जो सरकारी अधिकारी है वो नेताओं की चापलूसी में लगे रहते हैं, जैसे पहले होता था। जो राजा महाराज सामंत है वो अंग्रेजों की चाटुकारिता में लगे रहते थे। आज भी विदेशी माल को देशी माल से ये सामने ऊंची गुणवत्ता समझा जाता है। विलायत की चॉकलेट हो और यहाँ की चॉकलेट हो तो आप जाहिर सी बात है जो बाहर से आई गई चॉकलेट है आप उसको ज़्यादा अच्छा मानोगे, जो यहाँ की मेड इंडिया मेड है उसे आप अच्छा नहीं मानोगे। तो उस वजह से क्या है, हम बाहर की चीज़ों को ज़्यादा पसंद करते हैं और बाहर हमारा धन क्या है हम उसको खरीदने में जाते हैं तो हमारा धन क्या है वो तो बाहर चला गया। हिंदू मुसलमानों में पहले की तरह मतभेद आज भी विद्यमान है।
दोनों जातियां एक दूसरे की निंदा करने में परहेज नहीं करती। एक दूसरे के ऊपर आरोप लगाना, ये करना वो करना आज भी बहुत तेजी से चल रहा है। धर्म का स्वरूप ब्राह्मणों ने अपने स्वार्थ के लिए एवं और भी बिगाड़ दिया है। ब्राह्मण जो है वो अपने हिसाब से धर्म, धर्म को चलाना चाहते हैं, किसी का सुनना नहीं चाहते। आज भी दूसरों से मांग कर अपने को सजाना ऊंचा समझा जाता है। दूसरों से मांग कर यानी कि जो कॉस्मेटिक्स वगैरह है वो हम क्या है बाहर का इस्तेमाल करते हैं। आप अब, अब की और उस समझ की परिस्थितियों में कोई अधिक अंतर नहीं आया। आज में और पहले में चीजों, चीजों का स्वरूप बदला है, लेकिन स्थितियां परिस्थितियां वही आपको देखने को मिलती हैं। इसीलिए भारतेंदु जी का भाषण आज भी उतना ही उचित जान पड़ता है जितना उस समय था। तो उन्होंने उस समय जो भाषण दिया था वो आज के लोगों पर भी उतना ही कारगर है जितना उस समय था। आज के नवयुवकों को अपने देश की उन्नति के लिए आलस्य और जी हुजूरी की आदत को त्याग करके अब हमें अब आज के लोगों को क्या करना चाहिए ये बताया जा रहा है। त्याग करके हिम्मत और उत्साह से काम में लग जाना चाहिए। छोटे से छोटे काम से परहेज नहीं करना चाहिए। धर्म के स्वार्थी रूप को त्याग कर धर्म के वास्तविक रूप का पूजन करना चाहिए। कहने का मतलब है जो स्वार्थी रूप है, जो आडंबर वाला दिखावे वाला स्वरूप है, उसे आप त्याग दीजिए, लेकिन धर्म जो वास्तविक रूप में हमें बताना है, हमें उसको अपनाना है। कि धर्म हमें क्या कहता है कि धरती पर रहने वाले सभी प्राणियों के साथ एक समान व्यवहार कीजिए, मनुष्य होकर मनुष्य की क्या कहते हैं सेवा करिए, उसका आदर सम्मान करिए, प्राकृतिक पर्यावरण को बनाए रखिए। सारी चीज़ें जो हमारा धर्म का मूल रूप बताता है हमें उसको फॉलो करना है। एक ही देश में रहकर हिंदू मुसलमानों को आपसी बैर भुलाकर देश की उन्नति के लिए कार्य करना चाहिए। आपस में लड़ने से कोई फायदा नहीं है। जब हम आपस में लड़ते हैं तो बहुत सारे नुकसान होते हैं। इससे हमारे देश की ही प्रॉपर्टी है, यहाँ का मान सम्मान है, इसका हास होता है। भाई हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, भारत तो उनके दोनों के लिए ही उनका देश है ना। तो अगर हम कुछ भी आपस में करते हैं तो उससे उनके मान सम्मान प्रॉपर्टी सभी का नुकसान होता है। तो इसलिए हमें आपसी बैर भुलाकर सारे ऐसे काम करने चाहिए जिससे हमारा देश आगे बढ़े। सरकार और सरकारी अधिकारियों को स्वयं हित के स्थान पर जनहित के लिए काम करना चाहिए। स्वयं हित के लिए, अपने हित के लिए नहीं काम करना है, लोगों के हित के लिए काम करना है। यदि सब लोग मिलजुल कर काम करें तथा नवयुवक शक्ति को उत्साह और हिम्मत को साथ लेकर चले तो भारतवर्ष की उन्नति हो सकती है। तो उन्होंने बोला कि सब लोग अगर मिलजुल कर और खास तौर से युवा वर्ग अपने उत्साह के साथ चले तो ये देश हंड्रेड परसेंट उन्नति करेगा ही करेगा। प्रश्न संख्या बीस है, अकबर बादशाह और रॉबर्ट साहब बहादुर में क्या समानता थी? अब भारतेंदु जी ने इन दोनों की समानताओं के जो हाट बाजार लगा था ना, उसमें इन्होंने ये समानता प्रकट करते हुए बताई थी कि जो हाट बाजार है उसमें बताया था कि जो रॉबर्ट साहब है वो और अकबर, इन दोनों को समान बताया गया था।
रॉबर्ट साहब बहादुर एक कलेक्टर थे। वे अकबर बादशाह की तरह सारे समाज को एक ही स्थान पर एकत्र होने का अवसर देते थे। जैसे अकबर है, हाट बाजार लगाता था तो पूरा क्या होता था, पूरा समाज, सभी लोग जो हैं वो एक जगह एकत्रित हो जाते थे। तो रॉबर्ट जी भी, कलेक्टर जी ऐसे ही करते थे, जिससे समाज के लोगों में एकता का संचार हो। अकबर बादशाह के साथियों की तरह ही रॉबर्ट साहब बहादुर के साथी थे, जो उन्हें आम लोगों को आपस में मिलाने में सहायक थे। जो आम लोग थे वो उनको मिलाने में सहायक थे। सिर्फ मतलब ये ऐसा नहीं होता कि जो शासक हो उसी के अंदर ये सारा जोश हो, बाकी जो उसके अंडर काम कर रहे हैं उनके अंदर भी ये जोश होना चाहिए। तो अकबर के अंदर और कलेक्टर साहब के अंदर और उनके साथियों के अंदर ये सभी जोश समान रूप से थे। अकबर के दरबार में अबू फजल, बीरबल, टोडरमल आदि थे। तो रॉबर्ट साहब के साथ मुंशी चतुर्भुज सहाय, मुंशी बिहारी लाल सहाय आदि थे। तो उनमें ये सहाय, दोनों में समानता थी कि वो सभी लोगों को समान रूप से लेकर चलना चाहते थे। लोगों में, समाज में जितने लोग हैं उनमें एकता बनी रहे, ये लेकर चलना चाहते थे। तो इसीलिए जो है इन दोनों को समान रूप से बताया गया। इन लोगों के साथियों को भी बताया गया कि जिस तरीके से अकबर बादशाह के कई दरबारी थे, उसी तरीके से कलेक्टर साहब के भी कई साथी थे जो उनके साथ मिलकर कार्य करते थे। प्रश्न संख्या 21 है, ऐसी कौन सी बातें हैं जो समाज विरुद्ध मानी जाती हैं किंतु धर्मशास्त्रों में उनका विधान है? ऐसी बहुत सी बातें हैं ना जो हमारी समाज विरुद्ध हैं, समाज की उन्नति के लिए अच्छी नहीं है, लेकिन धर्मशास्त्रों में इनको बताया गया। जैसे क्या था, पानी के जहाज से यात्रा करना, बाल विवाह करना, विधवा विवाह नहीं करना, ऐसी बहुत सी सारी चीज़ों को बताया गया है। तो देखिए क्या है, लेखक ने देश की उन्नति के लिए कुछ उपाय बता रहा है। देश की उन्नति तभी संभव है यदि धर्म के मूल रूप में उन्नति हो। धर्म नीति और समाज नीति दूध पानी की तरह मिले होने चाहिए। मतलब अगर आप ये चाहते हो कि हमारा देश उन्नति करे या समाज उन्नति करे, तो हमारे जो समाज की नीति है और धर्म की नीति ये आपस में मेल करनी चाहिए। यानी कि हमारे धर्म में जो चीज़ लिखी है और हमारे समाज में जो फॉलो हो रहा है वो दोनों जब तक एक नहीं होंगे तब तक हमारी समाज उन्नति नहीं कर सकता। अगर मान लीजिए हमारे धर्म में कुछ ऐसी नीतियाँ लिखी हैं जो हमारे समाज को पीछे ले जा रही हैं और समाज द्वारा उसे फॉलो किया जा रहा है, तो हमारा देश उन्नति नहीं कर सकता है। तो मतलब हमेशा ऐसी नीतियाँ होनी चाहिए जो देश की उन्नति करे। धर्मशास्त्रों में कई ऐसी बातों का विधान है जो समाज में मान्य नहीं है। कुछ लोगों ने अपने स्वार्थ के लिए धर्म के मूल कारण को समझे बिना ही नए नए धर्म बनाकर शास्त्रों में लिख दिए। हमने बताया ना कि जब धर्म शास्त्रों का निर्माण हुआ था महापंडितों द्वारा तो उसका स्वरूप दूसरा था, लेकिन समय के साथ उसमें लोगों ने अपने स्वार्थ के हिसाब से जो परिवर्तन करते गए उसका स्वरूप धीरे धीरे बदलता हुआ चला गया।
उनके लिए सभी तिथियां व्रत हो गईं और सभी स्थान तीर्थ बन गए। उन्होंने समाज के हित में लिखी गई ऋषि मुनियों की बातों का विरोध अपने स्वार्थ के लिए किया। यानी कि जो धर्मशास्त्रों में चीजें लिखी थी उन्होंने अपने स्वार्थ के हिसाब से उन सारी चीजों को तोड़ मरोड़ करना शुरू कर दिया। धर्मशास्त्रों में विधवा विवाह, जहाज से सफर करने तथा लड़कों का छोटी आयु में विवाह ना करने का विधान था। छोटी आयु में लड़कों का विवाह करने से में उनका बल, वीर्य और आयु कम हो जाते हैं। यानी कि छोटे बच्चों का अगर हम विवाह कर देते हैं तो उनके अंदर शारीरिक, मानसिक बहुत तरह की कमियां आ जाती हैं। लड़कों को विवाह करने से पहले उन्हें घर गृहस्थी और दुनियादारी की शिक्षा देनी चाहिए। भाई मान लीजिए अगर हमें किसी चीज़ की नॉलेज नहीं है और उस चीज़ का बर्डन अगर हमारे ऊपर डाल दिया जाए तो जाहिर सी बात है कि उसे हम सुचारू रूप से नहीं चला सकते हैं। जब हम सुचारू रूप से चला ही नहीं सकते हैं तो फिर कैसे होगा काम? तो वही चीज़ बच्चों के साथ थी। भाई बच्चे अभी खेल कूदने की उम्र में हैं, अब उन्हें अगर आप जो है घर गृहस्थी की जिम्मेदारी उनके ऊपर डाल दोगे, वो समझते नहीं है तो खेल खेल में इस चीज़ को समझेंगे ही नहीं, घर गृहस्थी क्या अच्छे से चल पाएगी? उनका बौद्धिक विकास करना चाहिए, रोजगार के उचित अवसर प्रदान करने चाहिए, बहुविवाह तथा सती प्रथा का विरोध करना चाहिए। बहुविवाह का तात्पर्य क्या होता है? एक ही पुरुष जो है वो कई सारे विवाह कर लेता है। दूसरा सती प्रथा, पति मर गया तो सारी पत्नियां उसके साथ जो है सती हो जाएं अर्थात उसी चिता में जल जाएं। इस तरह की जितनी कुरीतियां हैं इनका विरोध करिए। लड़कियों को शिक्षा देने का विधान है जिससे वे अपने कुल धर्म को समझें और आने वाली पीढ़ी को उचित मार्गदर्शन दें। भाई लड़कियां अगर शिक्षित होंगी तो वो क्या होगा, वो अपने धर्म को अच्छे से, अपने कार्य को अच्छे से करेंगी और आगे आने वाली पीढ़ी को भी अच्छे संस्कार और शिक्षा देंगी, जिससे हमारी आगे आने वाली पीढ़ी बहुत ही अच्छी होगी। ये बातें उस समय समाज विरोधी मानी जाती थी। यदि उस समय के लोगों ने धर्मशास्त्रों के सही अर्थ को जाना होता तो देश उन्नति की ओर अग्रसर होता। धर्मशास्त्र में लिखी बातें समाज के विरुद्ध नहीं अपितु समाज के हित में हैं। यानी कि जब हमारे ये धर्मशास्त्र लिखे गए तो उसमें जो विधान थे उनको लोगों ने अपने हिसाब से तोड़ मरोड़ दिया और जो स्वरूप हमारे सामने प्रस्तुत किया वो समाज विरोधी था। लेकिन अगर उसके मूल रूप में जाएं तो वो हमेशा क्या था, हमारी उन्नति के लिए ही थे। तो आपको वही चीजें अपनानी हैं जो आपको लगे कि हमारे देश की हमारी उन्नति कर सकते हैं। लेकिन अगर धर्मशास्त्रों में ऐसी कोई ऐसी चीजें हैं जो विरुद्ध हैं तो उन सभी को नहीं अपनाना चाहिए। प्रश्न संख्या 22 है, Bharatvarsh Ki Unnati Kaise Ho Sakti Hai निबंध में लेखक ने क्या स्पष्ट करना चाहा है। ये पूरा जो निबंध हमने, पूरा जो भाषण हमने पढ़ा है, इस भाषण में हमसे वो बताना क्या चाह रहे हैं, भारतेंदु जी ने किस उससे रखा है। तो इन्होंने एक तो सबसे पहली चीज बताई कि उन्नति के लिए हमें क्या-क्या चीजें करनी है। पहली बात, अपने आलस को छोड़ना है, कर्मठ बनना है, विदेशी नीति जो उस समय विदेश लोग से जो लोग हमारे ऊपर राज्य कर रहे थे उनके इस शासन के विरुद्ध में हमें खड़ा होना है।
वास्तव में Bharatvarsh Ki Unnati Kaise Ho Sakti Hai निबंध ना होकर भारतेंदु का एक भाषण है। बात सही है, उन्होंने जो भाषण दिया है वो है। निबंध इस तौर पे कहा जा रहा है क्योंकि वो निबंध की विधा में लिखा गया है। हम्म इसमें उन्होंने एक ओर ब्रिटिश शासन की मनमानी पर एक व्यंग किया है तो दूसरी ओर अंग्रेजों के परिश्रमी स्वभाव के प्रति आदर भी है। भारतेंदु ने आलसीपन, समय के अपव्यय आदि कमियों को दूर करने की बात करते हुए भारतीय समाज की रूढ़ियों और गलत जीवन शैली पर भी प्रहार किया है। उन्होंने क्या बोला कि जो हमारी रूढ़ियां हैं उनको हमें छोड़ना है, गलत रीति रिवाज हैं उनको छोड़ना है। जनसंख्या नियंत्रण, श्रम की महत्ता, आत्मबल और त्याग भावना को भारतेंदु ने उन्नति के लिए अनिवार्य माना है। तो सीधे उन्होंने कुछ चीजें जहां हमें छोड़ने के लिए कही हैं, वही कुछ चीजें अपनाने के लिए बोली है। क्या बोला है? जनसंख्या नियंत्रण पे हमें ध्यान देना है, ज्यादा बच्चों को पैदा नहीं करना है, क्योंकि भाई हर देश की अपनी कैपेसिटी होती है। जनसंख्या अगर बढ़ती जाएगी तो उतने ज्यादा सुविधाएं सभी को उपलब्ध कराना मुश्किल हो जाता है। श्रम की महत्ता, श्रम ज्यादा महत्व, किसी भी आप किसी भी जनजाति कहीं पे भी चले जाओ, जब तक हम श्रम नहीं करेंगे हम अपनी उन्नति नहीं कर सकते हैं। आत्मबल और त्याग भावना को, आत्मबल यानी कि अपनी अंदर की शक्ति को जगाना है और त्याग की भावना रखनी है। जब तक हम दूसरों के लिए त्याग की भावना नहीं रखेंगे हम अचीवमेंट पे ज्यादा ध्यान नहीं देंगे। ये चीजें ऐसी हैं जो किसी भी व्यक्ति या देश की उन्नति के लिए आवश्यक हैं। प्रश्न संख्या 23 है, लेखक ने कोचवान का उदाहरण देकर क्या स्पष्ट करना चाहा है? उन्होंने कोचवान का उदाहरण दिया ना कि किस तरीके से कोचवान करते हैं, उनको जो समय मिलता है उस देश में वो उस खाली समय में वो अपने आप की उन्नति के बारे में सोचते हैं। तो ये उदाहरण देकर उन्होंने बताया है कि आप भी इस तरीके से अपने खाली समय में कुछ ऐसा क्रिएटिव करने की कोशिश कीजिए, कुछ ऐसा करने की कोशिश कीजिए जिससे आपकी उन्नति हो सके, आप प्रगति कर सके। ऐसा नहीं है कि मान लीजिए आप अगर एक क्लर्क के पद पे हैं तो सारी उम्र क्लर्क के पद पे बने रहें, ये ज़रूरी नहीं। आप उसके आगे पढ़ाई करिए, चीज़ें करिए, मेहनत करिए ताकि आपकी पदोन्नति होती जाए, आप आगे बढ़ते जाओ। लेखक ने कोचवान का उदाहरण देकर विलायती लोगों की जागरूकता एवं कर्मठता को उजागर करना चाहा है, वहीं दूसरी ओर भारतीयों के निकम्मेपन को भी उजागर किया है। उन्होंने क्या बताया कि विदेशी, विदेश के जो लोग होते हैं वो किस तरीके से अपने खाली वक्त का इस्तेमाल करते हैं और अपनी उन्नति के बारे में सोचते हैं, ये उन्होंने हमें बताने की कोशिश करी है। लेकिन हम क्या हैं, हम काम करते हैं और अपने खाली वक्त में तान के सो जाते हैं, यानी कि हम आलसी हैं, हम अपनी उन्नति के बारे में नहीं सोचते हैं।
जैसे विलायत में गाड़ी का कोचवान भी अखबार पढ़ता है, जब मालिक उतरकर किसी दोस्त के यहाँ गया तो उसी समय कोचवान गद्दी के नीचे से अखबार निकालकर पढ़ लेता है। यहाँ भारत में उतनी देर कोचवान हुक्का पिएगा या गप्पे मारेगा, वो गप भी कितनी, गप भी निकम्मी होगी। तो कहने का मतलब उन्होंने दो उदाहरण दिया कि आप कोचवान का मतलब आप समझो ड्राइवर, ठीक है, ड्राइवर का जो मालिक है वहां विलायत में क्या होगा, चला गया और बाकी वो व्यक्ति पेपर पढ़ेगा। पेपर पढ़ना आप समझो कि इसमें उन्नति कैसे होगी, पेपर पढ़ने से बहुत उन्नति होती है। आप लोगों को टीचर्स भी बोलते होंगे न्यूज़पेपर पढ़ो, क्यों? क्योंकि इससे हमें अपने देश विदेश की उन्नति के बारे में पता चलता है और हम जागरूक होते हैं कि हम क्या कर सकते हैं। लेकिन यहीं यहाँ का ड्राइवर क्या होगा, आपके मालिक उतर कर चले गए और आप जो है बैठ के गप्पे मार रहे हो। तो ये उन्होंने स्पष्ट करने की कोशिश करी विदेशी लोगों के बारे में और यहाँ के लोगों के बारे में बता के। प्रश्न संख्या 24 है, देश का रुपया और बुद्धि बढ़े, इसके लिए क्या करना चाहिए? अब देश का रुपया बढ़े और बुद्धि बढ़े, तो उन्होंने रुपया बढ़ाने के लिए सीधे सीधे क्या बोला कि हमें अपनी स्वदेशी चीज़ों को अपनाना चाहिए। जो चीज़ें हमारी विदेश से आ रही हैं उनका हम इस्तेमाल कर रहे हैं तो हमारा पैसा तो विदेश में जा रहा है। तो उन्होंने बोला कि उन चीज़ों का निर्माण आप अपने देश में करने की कोशिश करिए, यानी कि यहीं पर करिए, तो इससे क्या होगा कि हमारा देश की पैसा बढ़ेगा। भारतेंदु जी ने बलिया में स्नान पर्व पर गए हुए थे, ठीक है, बलिया जगह का नाम है, तो स्नान पर्व होता है वहां पर। वहां पर उनके कुछ मित्रों ने देश की उन्नति कैसे हो के विषय में बोलने के लिए कहा कि भाई आप वहां पर गए तो उनके मित्र ने बोला कि भाई कि जो है हमारे देश की उन्नति कैसे हो सकती है, इस विषय में भाई आप कुछ बोलिए। लेखक ने अपने भाषण में कहा कि हमारे देश में लोगों को आलस्य ने घेर रखा है। ब्रिटिश शासन में देश की उन्नति के साधन चारों ओर बिखरे पड़े हैं, लेकिन लोग उसका लाभ नहीं उठा सकते हैं। देश का रुपया देश के बाहर विदेशों में जा रहा है, जिससे देश में धन की कमी हो रही है। जनगणना की रिपोर्ट देखने से पता चलता है कि देश में जनसंख्या तो बढ़ रही है, रुपया कम हो रहा है। ये चीज़ वो भाषण में बता रहे, उन्होंने बोला कि हमारे देश का रुपया, अब देखो चारों तरफ साधन पहले होने का मतलब उन्होंने क्या बताया, उन्होंने देखा कि भाई लोग जो हैं विदेशी चीज़ों का इस्तेमाल बड़ी तेजी से कर रहे हैं। अब वो विदेशी चीज़ें कहाँ से आ रही हैं, बाहर देश से आ रही हैं। वो विदेशी के, अब कोई भी व्यक्ति जो खाली बैठा है अगर क्रिएटिव माइंडेड है तो उस चीज को देखे और उसका रिप्लिका यहाँ बना सकता है, बनाए लोग यहीं अब इसी देश का इस्तेमाल करेंगे, तो इस तरह देश का रुपया देश में रह जाएगा, हम विदेशी चीजें भी इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। वो चीज उन्होंने, जनसंख्या बढ़ी है लेकिन रुपया घट रहा है, क्यों? क्योंकि हमारा रुपया जो है वो विदेश में जा रहा है। इसका कारण है अपना काम स्वयं ना करना, इस बात की ही प्रतीक्षा करना कि कोई हमें आदेश दे और हम काम करें।
ठीक है, सबसे बड़ा कारण ये बताया कि कोई हमें लाकर दे रहा है, आदेश दे रहा है, तब हम काम करें, हम अपने मन से काम ही नहीं करना चाह रहे। तो हमने बताया उन्होंने चारों तरफ साधन फैले, मतलब इतना सारा विदेशी सामान भारत की मार्केट में है, अगर हम उसको समझ लें, जान लें, तो यहाँ के लोगों ऐसा नहीं कि बुद्धि नहीं है, उस बुद्धि का इस्तेमाल करें और वो सारा सामान वो यहाँ बना सकते हैं। बनाएंगे तो उस तरह अपने देश का पैसा कहाँ है, देश में रह जाएगा। और हम उन्नति करें तो हम अपनी इस आदत को बदलना पड़ेगा। दूसरे देशों की बनी चीजों का उपयोग मत करो, अपनी जरूरत की वस्तुएं अपने देश में बनाओ, इससे रोजगार भी बढ़ेगा और देश का रुपया देश में ही रहेगा। लाखों लोगों के आलस्य और जी हुजूरी की आदत त्याग कर कमर कसकर देश की उन्नति के लिए अपने बल और बुद्धि का प्रयोग करना चाहिए, जिससे जनसंख्या के साथ साथ देश का रुपया बढ़ेगा तथा मानव की बुद्धि का भी विकास होगा। तो उन्होंने बोला कि अगर देखो, बुद्धि एक ऐसी चीज है, इसका हम जितना इस्तेमाल करते हैं ये उतनी तेज होती है, उतने रास्तों पर दौड़ती है। अगर हम इससे कोई काम नहीं ले तो ये बिल्कुल बेकार हो जाएगी। ठीक है, हम कोई भी काम अपने मन से नहीं करें अगर, तो ये बिल्कुल बेकार हो जाएगी। तो इस कंडीशन में हमें करना क्या है, सबसे पहले हमें जो करना है वो अपनी बुद्धि, देखिए चारों तरफ साधन बिखरे, सामान बनाइए, बुद्धि प्रखर होगी, रुपया यहीं रहेगा। तो इस तरीके से हम अपनी बुद्धि भी बढ़ा सकते हैं और अपने देश का रुपया भी बढ़ा सकते हैं। प्रश्न संख्या 25 है, भाषण की किन्हीं चार विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। उदाहरण देकर सिद्ध कीजिए कि पाठ Bharatvarsh Ki Unnati Kaise Ho Sakti Hai एक भाषण है। तो अब आपको इस, ये जो भाषण हमारे सामने प्रस्तुत है इस पाठ में, इसकी चार विशेषताएं बतानी है। पहली चीज तो ये, फिर उसके बाद हमें क्या बताना है कि ये एक निबंध नहीं होकर ये एक भाषण है, हमें ये सिद्ध करना है। भाषण की प्रमुख चार विशेषताएं निम्नलिखित हैं। सबसे पहला, रोचकता। अच्छा भाषण वही कहलाता है जो अपने भीतर रोचकता का गुण छिपाए हुए हो। इसमें श्रोता को अपने साथ बांध लेने का गुण होना चाहिए। भाषण ऐसा होना चाहिए कि श्रोता का ध्यान पूरी तरह से भाषण देने वाले की ओर लगा रहे। रोचकता को बढ़ाने के लिए भाषण में काव्यांश, चुटकुलों, उदाहरणों, चटपटी बातों आदि का स्थान स्थान पर प्रयोग किया जाना चाहिए। तो ये जो हमने अभी भाषण पढ़ा है, इसमें रोचकता तो है। जब ये भाषण हम पढ़ रहे थे तो हम पूरी तरीके से इसे बंधे हुए थे, हम पढ़ रहे थे। जब भारतेंदु जी ने ये भाषण दिया बलिया में, तो उनके सभी दोस्त और वहां मौजूद सभी लोग इसको सुन रहे थे, वो तो नहीं हटे। इसको रोचक बनाने के लिए उन्होंने बहुत सारे दृष्टांत हमारे सामने इस्तेमाल किए, बहुत सारे, तो वो रोचकता बढ़ी। ठीक है, बहुत सारे ऐसे उदाहरणों को प्रस्तुत किया कि हम उसी के साथ बंधे रहे। तो ये भाषण में ये रोचकता थी।
स्पष्टता, जो भी बात आप कहना चाह रहे हो वो लोगों तक, जो सामने श्रोता बैठे हैं आपके भाषण सुनने के लिए, उनमें पूरी तरीके से स्पष्ट हो जाए। और ये इस भाषण की क्वालिटी थी, क्योंकि भारतेंदु जो, जो कुछ भी कहना चाह रहे थे वो पूर्ण रूप से हमें स्पष्ट हो रहा था। भाषण में भाव, विषय और भाषा की स्पष्टता होनी चाहिए। भाषण देने वाले को पूर्ण रूप से पता होना चाहिए कि उसे कहाँ क्या बोलना है। पहले से ही उसके मन में विचारों की व्यवस्था होनी चाहिए। उसे अपने विषय पर पूर्ण रूप से अधिकार होना चाहिए। उसकी भाषा में सरलता और स्पष्टता निश्चित रूप से होनी चाहिए। यानी कि जो व्यक्ति भाषण देने जा रहा है, उसके वो जिस विषय पर भाषण देना चाह रहा है उस विषय की उसे संपूर्ण जानकारी होनी चाहिए। वो जिस भाव से लोगों के सामने बात कर रहा है वो भाव स्पष्ट होना चाहिए, भाषा सरल होनी चाहिए। नेक्स्ट है ओजपूर्ण। ओजपूर्ण का मतलब है कि जब हम भाषण दे रहे हों तो हमारी बॉडी लैंग्वेज हो, हमारा फेस हो, सब कुछ में उत्साह और उमंग होना चाहिए। मतलब ऐसी आवाज में बोलिए कि जो चीज हम कह रहे हैं वो सामने सुनने वाला तुरंत उसे करने के लिए तत्पर हो जाए, तुरंत का तुरंत। तो इतना ओज का तात्पर्य होता है कि इतना तेज होना चाहिए आपके भाषण में, आपकी बातों में इतना असर होना चाहिए। वक्ता को भाषण देते समय उत्साह और ओज का परिचय देना चाहिए। उसकी वाणी ऐसी होनी चाहिए जो श्रोताओं की नस नस में मनचाहा जोश भर दे, यानी कि इतना उत्साह भर दे वो कि जो व्यक्ति कहा, काम कहा जा रहा है वो तुरंत करने के लिए तत्पर हो जाए। उसके भाषण में ऐसे भाव भरे होने चाहिए जिससे श्रोताओं को लगे कि वे वही तो सुनना चाहते थे जो वक्ता कर रहा है। ठीक है ना। यानी कि हम जब बैठे हुए वाले जो सामने जैसे जो भाषण देते हैं तो सामने कुछ लोग बैठ के सुनते हैं ना, तो सुनने वालों को ये होना चाहिए कि हमें तो यही चीज चाहिए थी जो ये बोल रहे हैं। तो इतना अच्छा और उनकी आवाज में इतना दम होना चाहिए। और पूर्णता, नेक्स्ट क्वालिटी, क्वालिटी क्या है? पूर्णता। भाषण में पूर्णता का गुण होना चाहिए। श्रोता को सदा ऐसा लगना चाहिए कि वक्ता के द्वारा वही कही जाने वाली बात पूर्ण है, उसमें किसी प्रकार का कोई अधूरापन नहीं है। वक्ता को किसी भी निश्चित उद्देश्य की पूर्ति की ओर स्पष्ट संकेत करना चाहिए। यानी पूर्णता का तात्पर्य आप ऐसा समझो कि जिस भी विषय पर मैं आपको भाषण दे रही हूँ वो भाषण आपको पूर्ण रूप से समझ में आए, उसमें कहीं अधूरापन नहीं होना चाहिए, कहीं कोई क्वेश्चंस नहीं होने चाहिए। यानी कि मान लीजिए जैसे यहाँ पर Bharatvarsh Ki Unnati के बारे में भारतेंदु जी ने जो भाषण दिया है उस भाषण में उन्होंने स्पष्ट तौर से कहा है कि उन्नति क्यों नहीं हो रही है। पहला रीजन उन्होंने ये बताया, हम उन्नति कैसे कर सकते हैं और आज के समय में भी वो कैसे कारगर है। ये एक पूरी तरीके से उन्होंने हर एक विषय, हर एक चीज को उस भाषण में कवर कर लिया। यानी कि सामने बैठे वाले इंसान को प्रोज एंड कॉन्स उस चीज के बारे में आपको पूरे क्लियर कर देने हैं।
उपरोक्त विशेषताओं के आधार पर हम कह सकते हैं कि Bharatvarsh Ki Unnati Kaise Ho Sakti Hai पाठ एक भाषण है। इसमें सर्वत्र रोचकता बनी रहती है। वक्ता के उदाहरणों के द्वारा अपने भाषण में रोचकता बनाए। हर समय उन्होंने उदाहरण प्रस्तुत किए, हर चीज के उदाहरण प्रस्तुत किए हैं। उन्होंने रेलगाड़ी के डिब्बे के माध्यम से, कोचवान के माध्यम से, अकबर और कलेक्टर रॉबर कलेक्टर के माध्यम से उन्होंने हर जगह हमें उदाहरण देकर हर एक चीज को स्पष्ट करने की कोशिश करी है। तो इससे रोचकता बनी हुई है। वक्ता की भाषा सहज, सरल तथा अवसरानुकूल है। जैसे हम कुएं के मेढक, काठ के उल्लू, पिंजरे के गंगाराम, ये तो हैं हमारी कमबख्त कमबख्ती फिर कमबख्ती है। तो उन्होंने बताया यहाँ पर ये कई सारे मुहावरों के जरिए उन्होंने क्या किया है, लोगों के साथ जुड़ने की सहज रूप से कोशिश करी है। वक्ता का यह भाषण ओजपूर्ण है जो तत्कालीन हाथ में भारतवासियों के कुछ करने को जोश भर देता है। वक्ता जो भी बात कहता है वह स्पष्ट है और अपने आप में पूर्ण है, यानी कि उसकी ओजपूर्ण भाषा है। क्यों? क्योंकि उस समय समाज की जो परिस्थितियां हैं उस परिस्थिति के अनुसार लोगों में वो जोश भर रहा है। जो भी बात उन्होंने बोली वो पूर्ण रूप से थी, हर चीज़ के उन्होंने कारण भी बताए और उसके निवारण भी बताए, तो इस तरीके से उसमें पूर्णता भी थी। तो हम बोल सकते हैं कि ये एक निबंध नहीं होकर एक भाषण है। तो इस तरीके से ये पाठ हमने समझाया। पाठ बहुत लंबा था, बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जिसके बेसिस में आपको बहुत चीज़ों को समझना था। तो क्वेश्चंस को जब हमें चैप्टर में इतनी सारी चीज़ें समझने को हो तो आंसर्स में भी समझाने के लिए हमारे पास बहुत कुछ होता है। तो इसलिए आपको क्लियर होना चाहिए कि आप लिख क्या रहे हो और कर क्या रहे हो। तो इस तरीके से हमने आपको ये पूरा सब कुछ अच्छे से समझा दिया। तो magnet brains पे ये सारी चीज़ें आपको बहुत ही आसानी से मिल रही हैं ताकि आप अच्छे से हर एक चीज़ को पढ़ो, समझ सको। तो यहाँ पर हमने आपको हर एक चीज़ अच्छे से क्लियर कर दी और magnet brains में हर चैप्टर, हर सब्जेक्ट का आपको ऐसे ही क्लियर किया जाता है। यानी कि आप किसी भी क्लास में हैं, आप किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के किसी भी क्लास में हैं, यहाँ पर आकर निश्चिंत होकर आप हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन प्राप्त कर सकते हैं। ये सारे फ्री वीडियोज़ आपको यूट्यूब पे, हमारी वेबसाइट पर और हमारे ऐप पर ईजिली अवेलेबल है। जब आप हमारे ऐप पर और आप हमारी वेबसाइट magnet brains डॉट कॉम पे आते हैं तो यहाँ पर आपको हर एक चीज़ बहुत ही अच्छी तरीके से सिस्टमेटिक ढंग से अरेंज मिलती है ताकि आपको पढ़ने में किसी तरह की परेशानी ना हो। हर चैप्टर को हम बहुत सारे पैटर्न्स के साथ क्लियर करते हैं ताकि आपको चैप्टर अच्छे से समझ में आए, क्वेश्चंस की हर वैरायटी आपके लिए क्लियर करते हैं। तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें निःशुल्क दी जा रही हैं। सारे साल हम आपको हर एक चीज़ हंड्रेड परसेंट फ्री पढ़ा रहे हैं, तो एग्ज़ाम्स के दौरान भी आपके लिए आपकी तैयारी भी हंड्रेड परसेंट फ्री कराते हैं। तो हमारे साथ जुड़े रहिए, अपनी पढ़ाई अच्छे से करते रहिए। तो मिलेंगे अभी हम अपने इसके आगे के चैप्टर के साथ, क्योंकि Antra बुक में अभी सिर्फ हमने गद्यखंड कंप्लीट किया है, अभी हमारा काव्यखंड बाकी है। तो मिलेंगे Next Video में। Thank you for watching, bye bye.